Okay my dear students, today we will start with a very fresh chapter in accountancy which is the Bank Reconciliation Statement. हमारे चैप्टर का नाम क्या है? Bank Reconciliation Statememt, जिसको इन शॉर्ट हम लोग BRS के नाम से भी जानते हैं। इस चैप्टर को हम लोग और एक शॉर्ट नाम से जानते हैं, इसको हम लोग क्या बोलते हैं? BRS. इन शॉर्ट हम लोग इसको BRS बोलेंगे, Bank Reconciliation Statement. सबसे पहले इस चैप्टर को स्टार्ट करने से पहले जो लोग भी लाइव क्लास में जुड़े हैं ना मेरे से, प्लीज एक बार मुझे एक मैसेज करेंगे। लाइव क्लास में जो लोग भी हमारे साथ अटेंड कर रहे हैं वे लोग एक मैसेज करेंगे, अपना नाम बस लिख देंगे। ओके, इसके बाद मैं आपको एक सबसे इंपॉर्टेंट बात बता दूं कि हम लोगों ने अभी तक जो भी बेसिक्स ऑफ accounting का अप्रोक्सीमेट सेवन क्लासेस हमने कंप्लीट किया है, सेवन या एट हमने किया है, सेवन बेसिक्स ऑफ accounting का। Okay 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 Souvik, basics of accounting का हमने सेवन क्लासेस कंप्लीट किया है, ठीक है। और इतने क्लासेस में <clears throat> जस्ट वेट फॉर अ सेकेंड, इतने क्लासेस में हमने जो भी पढ़ा ना, गोल्डन रूल भी मैंने आपको पढ़ाया, बेसिक्स का थ्योरीज लेवल का चीज भी मैंने आपको बताया, फिर कैश बुक मैंने आपको बताया, तो सब्सिडरी बुक्स मैंने आपको बताया, उन सबका इस चैप्टर से कोई कनेक्शन नहीं है। मतलब अगर कोई भी स्टूडेंट्स ऐसा है जो कि एकदम बेसिक्स का एक भी क्लास नहीं किया है और इस चैप्टर को पढ़ने चले आए तो उसको आराम से समझ में आएगा। हाँ, मैं ये बोल सकता हूं कि अगर मैं डेप्रिसिएशन चैप्टर स्टार्ट करता, फिर या मैं फाइनल अकाउंट आपको पढ़ाना स्टार्ट करता, या फिर अदर्स कोई भी नॉन ट्रेडिंग ऑर्गेनाइजेशन में आपको पढ़ाना स्टार्ट करता, तो वो सारे चैप्टर्स के लिए आपको पिछले बेसिक्स का रूल्स सीखना जरूरी था। नहीं तो आपके दिमाग में आएगा कि सर बेसिक्स फिर इतना दिन से पढ़ाई क्यों रहे थे, सिलेबस में भी है तो हमें पढ़ना है। दूसरी बात की, दूसरी बात की आपको बेसिक्स इसलिए पढ़ाया गया कि आगे जो फर्दर हम लोग चैप्टर्स पढ़ेंगे उसमें बेसिक्स का काफी सारा इस्तेमाल होने वाला है, है ना। लेकिन इस चैप्टर को पढ़ने के लिए जिन्होंने आज के पहले कभी भी क्लास नहीं किया उन लोगों को भी पूरा अच्छी तरह से ये चैप्टर समझ में आएगा, Bank Reconciliation Statement. देखिए क्या होता है यहां पर, Bank Reconciliation Statememt reconcile करने का मतलब क्या होता है? रिकंसाइल वर्ड जो यहां पर है ना, रिकंसाइल वर्ड का मतलब होता है मैच करना। रिकंसाइल वर्ड का मतलब क्या होता है? मैच करना। हम लोग करते क्या है इस चैप्टर में, जो भी बातें यहाँ पे लिखी गई है वो सारा तो मैं आपको समझाऊंगा, लेकिन मैं आपको वर्चुअली एक बार चीजों को समझाना चाह रहा हूं। जैसे मान लीजिए आपका बैंक में अकाउंट होता है, हर बिजनेस का नॉर्मली हम लोगों का बैंक में सेविंग अकाउंट होता है और बिजनेस का जो बैंक में अकाउंट होता है उसको हम लोग कौन सा अकाउंट बोलते हैं? करंट अकाउंट बोलते हैं। बिजनेस का जो बैंक में अकाउंट मेंटेन होता है उसको अपने किस नाम से जानते हैं? करंट अकाउंट के नाम से जानते हैं।
बेसिकली जैसे मान लीजिए कोई पर्सन है और वो अपना करंट अकाउंट बिजनेस है, सोल प्रोप्राइटरशिप उसका बिजनेस है, वो अब करंट अकाउंट अपने नाम से ही मेंटेन करता है या अपने बिजनेस के नाम से मेंटेन करता है, या नॉर्मली आप पासबुक के सेंस में भी इसको समझ सकते हो, मतलब, अ, सॉरी सेविंग अकाउंट के सेंस में भी आप इसको समझ सकते हो। देखिए हम लोग जब बैंक में अकाउंट करते, अ, ओपन करते हैं तो हमारा एक सेविंग अकाउंट होता है, है ना। बैंक में जब हम अकाउंट ओपन करते हैं तो एक सेविंग अकाउंट ओपन कर रहे हैं और सेविंग अकाउंट ओपन करने के बाद हमें बैंक से एक पासबुक मिलता है। क्या मिलता है? पासबुक। ये पासबुक आप लोगों के घरों में भी होगा, अपने मम्मी पापा के पास से आपने खुद भी अपना अकाउंट ओपन किया होगा तो पासबुक आपके पास होगा। पासबुक में क्या लिखा रहता है? जो भी बैंक में आपका मनी डिपॉजिट होता है या आप बैंक से मनी विथड्रॉल करते हो, मतलब आप जमा करते हो या पैसे आप बैंक से निकालते हो, उन सबका पूरा स्टेटमेंट इस पासबुक में लिखा हुआ रहता है। यही होता है ना पासबुक में, पूरा पासबुक में ये सारी स्टेटमेंट दी गई रहती है। तो ये जो पासबुक होता है इसको मेंटेन करने का काम कौन करता है? पासबुक कौन मेंटेन करता है? मतलब पासबुक में जो भी एंट्रीज होती है, यानी पासबुक में जो भी डिपॉजिट्स होते हैं या विथड्रॉल होते हैं, उसको रिकॉर्ड करने का काम कौन करता है? बैंक करता है। Very good answer. पासबुक में आप कभी ऐसा देखे हो कि आप अपने पासबुक में पेन से लिख करके लिख देते हो कि हमने सौ रुपया आज बैंक में डिपॉजिट किया, हमने दो हजार रुपया आज बैंक से निकाला, हमने पांच हजार रुपया बैंक में डिपॉजिट किया, ऐसा आप, या बैंक ने हमारा फोर्टी रुपीज का एसएमएस चार्जेस काट लिया, ऐसा आप कभी पेन से लिख करके पासबुक में ये सारी चीजें रिकॉर्ड कर सकते हो? कभी नहीं। पासबुक में जाओगे तो आप बैंक के पास ही उस पासबुक को लेकर के जाते हो, बस आप रखते हो उसको अपने पास, रखना आपका काम है, लेकिन उसमें जो भी ट्रांजेक्शन्स रिकॉर्ड किए जाते हैं वो किसकी तरफ से किए जाते हैं? बैंक की तरफ से किए जाते हैं। Passbook is maintained by bank, entries are made in the passbook by bank. हम लोग क्या करते हैं, अपने पास एक कैश बुक रखते हैं। कैश बुक का मतलब होता है नॉर्मली एक डायरी रखना, कैश बुक। अभी मैंने आपको कैश बुक पढ़ाया भी था, है ना, कैश बुक मैंने पढ़ाया था। तो कैश बुक में ना बैंक कॉलम होता है, बैंक कॉलम। कैश बुक में क्या होता है? बैंक कॉलम होता है। उस बैंक कॉलम में क्या रहता है? बैंक के, बैंक में हम क्या-क्या ट्रांजैक्शंस कर रहे हैं उसको हम रिकॉर्ड करते हैं। मतलब हमारे पास, ओके, कौन-कौन लोग क्लासेस में अटेंड कर रहा है प्लीज एक मैसेज कीजिए, ठीक है ना, प्लीज एक मैसेज कीजिए। मुस्कान आपने क्या नो क्या लिखा है मैं समझ नहीं पा रहा हूं, प्लीज एक बार आप पूरा स्टेटमेंट अपना लिख दीजिए। ओके, यहां पर क्या लिखा है? बैंक कॉलम, कैश बुक का बैंक कॉलम। हम लोग किसके बारे में स्टडी करेंगे? पासबुक और कैश बुक। और कैश बुक के किस कॉलम के बारे में बार पढ़ाई करेंगे? कैश बुक का बैंक कॉलम के बारे में। जैसे कोई भी पर्सन, ये नॉर्मल एक डायरी होता है, ये कॉपी भी हो सकता है, ये कॉपी भी हो। सर आपने क्वेश्चन पूछा था, था उस पे नो बोला, ओके अच्छा अच्छा सरफराज, ओके ओके ओके, यहाँ पे my dear students, तो बैंक कॉलम जो होता है ना, ध्यान दीजिएगा, बैंक कॉलम जो होता है इसमें ये हमारा नॉर्मल एक कॉपी का पेज भी हो सकता है, कोई डायरी भी हो सकता है, जिसको हम अपने पास अपने पेन से उसमें लिख लिख के रिकॉर्ड करते हैं कि हमने बैंक में क्या ट्रांजेक्शन्स किया। इसलिए हम करते हैं, बहुत सारे लोग नहीं भी करते हैं, इसलिए हम करते हैं कि हमारे पास उसका ट्रैक रिकॉर्ड रहे। अब आप बोलोगे कि सर हम तो मोबाइल में ही सब कुछ रखते हैं, मोबाइल ऐप में रखते हैं। भाई BRS चैप्टर जब बना था तब मोबाइल ऐप नहीं था, ठीक है। और आपको मोबाइल ऐप एग्जाम्स में जब इसके ऊपर क्वेश्चंस आएगा तो आपको ये भी नहीं लिखना है कि हम तो मोबाइल ऐप से ट्रांजेक्शन करते हैं, ठीक है, हम तो फोन पे गूगल पे करते हैं, ये भी आप रिप्लाई नहीं कर सकते हो। आपको प्रैक्टिकली ये क्वेश्चन बना के दिखाना होगा इंस्टीट्यूट को। हाँ भाई, तो आप ये सब चीजें भूल जाइए, डिजिटल आप हो गए हो, मैं भी हो गया हूं, लेकिन इसको अभी साइड में रख के इस चैप्टर को समझना है आपको, प्र-, मतलब हार्ड कॉपी में समझना है, पासबुक कैशबुक समझना है। क्लियर? तो मेरे बच्चों, जब भी कोई पर्सन, जैसे मान लो मैं अगर बैंक में पैसा जमा करता हूं, मैं बैंक में क्या करता हूं, पैसा जमा किया मैंने, मान लो एक हजार रुपया आज ही मॉर्निंग में मैंने बैंक में जमा किया, तो मैं अपने कैश बुक में उसको कहां पे लिखूंगा? कैश बुक में हम उसको कौन सा, डेबिट साइड में कि क्रेडिट साइड में? कैश बुक के किस साइड में हम उसको रिकॉर्ड करेंगे? कैश बुक का बैंक कॉलम का ये डेबिट साइड है, ये क्रेडिट साइड है। ध्यान दो, कैश बुक में हम किधर रिकॉर्ड करेंगे? अगर मैंने कैश डिपॉजिट किया बैंक में ले जाकर के, तब हम कहां पे लिखेंगे? अपने कैश बुक में हम लिख सकते हैं। कैश बुक में बैंक वाला लिखने नहीं आएगा, कैश बुक में मुझे खुद लिखना है। मतलब मेरे डायरी में एक पेज में दो साइड बना हुआ है, बैंक कॉलम का दो साइड बना हुआ है, एक डेबिट साइड तो दूसरा क्रेडिट साइड। बैंक कॉलम का दो साइड बना है, एक डेबिट तो दूसरा क्रेडिट। ये रहा मेरा डेबिट, लेफ्ट, लेफ्ट हैंड में डेबिट साइड होता है, राइट हैंड में क्रेडिट साइड होता है। बैंक में हमने पैसा जमा किया तो उसको हम डेबिट में रिकॉर्ड करेंगे, कितना? एक हजार रुपया डेबिटेड करेंगे। हम अपने कैश बुक में डेबिटेड करेंगे, मैं, मैं ठीक है, कैश बुक हम मेंटेन करते हैं, पेन से उसके ऊपर लिखते हैं। लेकिन ठीक उसी टाइम पे जब हम बैंक में पैसा जमा कर देंगे और जमा करने के बाद हम अपने पासबुक को अपडेट करवाएंगे, अपडेट करवाएंगे किसके पास? बैंक के पास। तो बैंक उस मनी को क्या लिखेगा? क्रेडिटेड। बैंक क्या करेगा? उसको क्रेडिटेड करेगा। आप जब कभी बैंक में अब पैसा जमा करने जाओगे ना, जब आप कभी बैंक में अब पैसा जमा करने जाओगे तो आप जो स्लिप भरते हो ना, देखना स्लिप के पहले जहां आप नाम भरते हो उसके पहले लिखा रहता है credited in the name of, credit in the name of, ऐसा लिखा रहेगा। मतलब जब आप बैंक में पैसा जमा करते हो तो बैंक के पॉइंट ऑफ व्यू से आप सोचोगे तो वह क्रेडिटेड होता है, लेकिन आपके पॉइंट ऑफ व्यू से वह क्या होता है? डेबिटेड होता है, ठीक है, क्योंकि आपके पास से पैसा जा रहा होता है उस टाइम पे। क्लियर ना?
बात समझ में आ रही है ना? तो यहां पर हमारा क्या होता है कि हर महीने एवरी मंथ के एंड पे, मेरी बात ध्यान से सुनिएगा, एवरी मंथ के एंड पे हम बैंक में जो ट्रांजैक्शंस करते हैं उसी ट्रांजैक्शंस को हम अपने कैश बुक में भी ला करके लिखते हैं। हम बैंक में जो भी ट्रांजैक्शंस करते हैं, फॉर एग्जांपल बैंक में हम मनी डिपॉजिट करते हैं, बैंक से हम मनी विथड्रॉल करते हैं, बैंक हमारा कुछ चार्जेज काटता है, जैसे मान लो चेक हमें चेकबुक दिया तो चेकबुक का चार्जेस काटेगा, बैंक हो सकता है अपने सर्विस चार्जेज कुछ काट लिया, ओके ना। तो मेरे बच्चों ये सारे चीजें हम हमारा बैंक के पासबुक में भी रिकॉर्ड होता है और एज वेल एज हम उसको कैश बुक में भी रिकॉर्ड करते हैं। इसके बाद क्या हुआ, एवरी मंथ के एंड पे, मेरी बात ध्यान से समझिएगा आप लोग, एवरी मंथ के एंड पे हम क्या करते हैं, पासबुक से कैश बुक को रिकंसाइल करते हैं। रिकंसाइल करने का मतलब क्या होता है, मैच करना, मैचिंग कराने बैठते हैं। एवरी मंथ के एंड पे हम क्या करते हैं, पासबुक से कैश बुक को मैचिंग कराने के लिए बैठते हैं। और जब हम मैचिंग कराने के लिए पासबुक से कैश बुक को बैठते हैं तब हम क्या देखते हैं, उसमें डिफरेंस अराइज हो रहा है। हमने देखा कि पासबुक में कुछ एक्स्ट्रा ट्रांजैक्शंस हो रखा है जिसको हमने कैश बुक में रिकॉर्ड नहीं किया है, या कैश बुक में हमने कुछ एक्स्ट्रा लिख रखा है जो कि पासबुक में रिकॉर्ड नहीं हो रखा है। तो ये चीज अगर मैच नहीं करता है उसी को रिकंसाइल करते हैं, जिसके लिए हम लोग ये चैप्टर पढ़ते हैं बैंक Reconciliation Statement. ठीक है भाई, इसके लिए हम कौन सा चैप्टर पढ़ते हैं, बैंक Reconciliation Statememt. देखिए क्या होता है, मैं अब आपके अभी तक तो ये चैप्टर पढ़ते क्या है, क्या पढ़ना होता है, ये मैं आपको बता रहा था। अभी चैप्टर का शुरुआत अब होने जा रहा है आपको अच्छे तरह से। सो देखिएगा लिखा है a schedule, bank Reconciliation Statement का मतलब होता है अ स्टेटमेंट या schedule showing the item of difference between the bank statement. Bank statement मतलब पासबुक, पासबुक में ही बैंक का स्टेटमेंट होता है, and bank column of cash book. Cash book का कौन सा कॉलम, बैंक कॉलम, मैं बोल चुका हूं, is known as the bank Reconciliation Statement. ऐसा शेड्यूल, ऐसा स्टेटमेंट जो बैंक स्टेटमेंट और कैश बुक के बैंक कॉलम के बीच का डिफरेंस शो करता है उसको हम लोग बोलते हैं बैंक Reconciliation Statememt. क्या बोलते हैं, बैंक Reconciliation Statememt. <clears throat> फिर बैंक रिकंसिलिएशन एक मैकेनिज्म है through which the reason for difference between the cash book, uh, cash book balance and bank statement can be determined and reconciled. Bank Reconciliation Statement, uh, bank Reconciliation Statement तो डिफरेंस हो गया, लेकिन बैंक रिकंसिलिएशन एक मेथड होता है, एक मैकेनिज्म होता है। मैंने बोला बैंक Reconciliation Statememt ये वाला पहला, पहला वाला दो लाइन, और फिर मैं बोल रहा हूं खाली बैंक रिकंसिलिएशन, इस बार मैंने स्टेटमेंट वर्ड हटा दिया है, है ना। बैंक रिकंसिलिएशन एक स्टेटमेंट होता है जिसमें हम क्या करते हैं, बैंक कॉलम यानी बैंक स्टेटमेंट और कैश बुक के बैंक कॉलम के बीच के डिफरेंसेस को रिकंसाइल करते हैं, मैच करते हैं, और उसका कैसे, किस वजह से ये डिफरेंस अराइज हो रहा है, इस डिफरेंस को हम पता कर पाते हैं। इसको हम लोग क्या बोलते हैं, बैंक रिकंसिलिएशन। इसके बाद भाई अब देखो आपके दिमाग में एक बात आएगा, कि बैंक Reconciliation Statememt में डिफरेंसेस के क्या कॉज है, ठीक है ना। बैंक Reconciliation Statememt हम लोग रिकंसाइल किसको किसको कर रहे होते हैं, एक बार आप लोग रिप्लाई कर दो इस बारे में। हम लोग रिकंसाइल किस किस चीजों को कर रहे होते हैं, आप लोग मुझे इसकी जवाब दे दो एक बार। हम लोग पासबुक यानी बैंक स्टेटमेंट, पासबुक मैं बोलूं तो बैंक स्टेटमेंट समझ जाओ आप लोग। बैंक स्टेटमेंट और कैश बुक के बैंक कॉलम के डिफरेंस के क्या कॉजेज है ये हम पता कर रहे हैं, किस वजह से डिफरेंस अराइज हो जाता है। अगर हम बैंक में जो ट्रांजैक्शंस कर रहे हैं वही ट्रांजैक्शंस लाके हम कैश बुक में भी लिख रहे हैं, फिर किस वजह से डिफरेंस क्रिएट हो जा रहा है। सेम काम हम अगर कर रहे हैं तो डिफरेंस किस वजह से क्रिएट हो जा रहा है। मेरी बात समझ में आ रही है ना? डिफरेंस के क्या-क्या कारण हो सकते हैं। पहला देखो क्या कारण है यहां पर, ध्यान से सुनिएगा आप लोग, ध्यान से सुनिएगा। Bank column, cash book and difference of passbook. Very good answer Muskan, आपने सही आंसर बोला, जो मैंने पूछा था वही आंसर बोला आपने। ओके ओके वेरी गुड। चलिए भाई, लाइव में और भी जो जो बच्चे अटेंड कर रहे हैं प्लीज कुछ इंटरेक्ट करने की कोशिश करो, आप लोग भी बोलो, आपको कोई दिक्कत है तो मैं आपको दोबारा इस चीज को क्लियर करूंगा। पहला कारण, ठीक है, चलो मैं पहला कारण आपको बता रहा हूं। <clears throat> जैसे ये है पासबुक, आप ध्यान से समझते चलिए क्या है। मैं इसको इन शॉर्ट पीबी लिखता हूं, पीबी, और ये है हमारा सीबी, सीबी बोले तो कैश बुक। ये हम घर पे रखते हैं, ये आई मैं मेंटेन करता हूं, ठीक है, और ये मेंटेन कौन करता है, ये वाला बैंक मेंटेन करता है। मतलब इसमें जो भी ट्रांजैक्शंस होते हैं उसको रिकॉर्ड कौन करता है, बैंक वाला करता है। इसमें भी दो कॉलम बने होते हैं, आप कभी ध्यान से देखना, एक डेबिट का कॉलम होता है तो दूसरा क्रेडिट का कॉलम होता है, है ना, दूसरा क्रेडिट का। और इसमें भी दो कॉलम होते हैं, एक डेबिट तो दूसरा क्रेडिट का। क्लियर है ना, दो कॉलम इसमें भी होते हैं। मेरे बच्चों यहां पर क्या लिखा है, cheque issued, issued but not presented for payment. पहला डिफरेंस का कारण क्या है, cheque issued but not presented for payment. हमने चेक इशू किया लेकिन उसको बैंक में प्रेजेंट नहीं किया गया। देखिए भाई कारण कैसे कैसे अराइज होगा मैं सब आपके सामने रख रहा हूं। जैसे मान लीजिए मेरे से कोई पेमेंट पा रहा था, मेरे से कोई पेमेंट पाता है, मेरे से जो पेमेंट पाएगा वह कौन होगा, मेरा क्रेडिटर। क्रेडिटर ही मेरे से पेमेंट पाएगा, डेटर से तो हम पेमेंट पाएंगे। क्रेडिटर वह होता है जो मेरे से पेमेंट पाएगा। ओके, तो क्रेडिटर को मैंने अपने क्रेडिटर को एक चेक इशू किया, क्या किया, चेक दिया। ध्यान से देना, मैं कुछ कुछ चीजों मिटाते भी रहूंगा। चेक मैंने उसको काट करके दिया, वह बोला कि आप मेरे को पेमेंट दो, मैं बोला ठीक है भैया ज्यादा गुस्सा मत करो, ये चेक लो जाओ, ठीक है।
तो आपको पता है ना कि जब कोई चेक दिया जाता है तो थ्री मंथ तक वैलिड रहता है। मतलब तीन, ऐसा नहीं है कि मैं आज चेक दिया तो आज ही जाके वह पैसा लेगा, ऐसा कोई जरूरी नहीं है। वह एक हफ्ता बाद जाएगा उसके इच्छा, वह एक महीने के बाद जाएगा, वन मंथ के बाद जाएगा, वन वीक के बाद जाएगा, वन डे के बाद जाएगा, उसके बेसिस के ऊपर डिपेंड करता है, ठीक है। तो मैंने उसको ये जो चेक इशू किया था वह दिसंबर के मंथ में किया था, दिसंबर के मंथ में, ठीक है। दिसंबर में जैसे मैंने उसको चेक काटा, एकदम एक्टिंग मेरा भी चलेगा अभी इधर एक्टिंग भी होगा मेरा, ठीक है, थोड़ा सा देखना ध्यान से तुम लोग, एकदम समझ में आएगा तुम लोग को अच्छे से। एक्टिंग मतलब इसका मैं डांस करके दिखाने वाला नहीं हूं, एक्टिंग मतलब समझाऊंगा मैं बहुत अच्छे तरीके से। दिसंबर में मैंने उसको चेक काट के दिया, ठीक है। जैसे ही मैंने उसको चेक काटा तो मेरे को ये बात तो मेरे सेंस में चला गया ना कि मेरा बैंक से पैसा कटेगा। आप अगर मान लो मेरा फी, बहुत सारे ऐसे students हैं जो मुझे चेक से पेमेंट करते हैं, मेरा फी EDUKUNJ ACADEMY के नाम से चेक देते हैं। तो अगर मान लीजिए किसी स्टूडेंट ने मेरे को चेक दिया तो वह अपने पापा मम्मी अगर उसके दे रहे हैं तो उनको तो पता है ना कि मेरा बेटा ले जाएगा, सर को चेक देगा और अगले दिन मेरे अकाउंट से पैसा कटेगा। मम्मी पापा तो इस डर में रहते ही है, है ना। तो जैसे ही दिसंबर के महीने में मैंने उसको चेक दिया, मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से सोचो, मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से मैंने उसको चेक दिया, मुझे क्या हुआ, क्या हुआ, दुख पहुंचा, दुख पहुंचा मेरे को, पहुंचेगा, चेक दिया है मैंने उसको, पेमेंट कटेगा मेरा। जैसे मैंने क्या किया था ना कि मेरा पेमेंट कटेगा तो मैंने अपने कैश बुक में क्रेडिट कर दिया था, मतलब कैश बुक से पैसा माइनस होने वाला है, ठीक है ना। कैश बुक में हम उसको क्या कर देंगे, क्रेडिट कर देंगे, कैश बुक में क्रेडिट। कैश बुक के बैंक कॉलम, ये कैश बुक का बैंक कॉलम के बारे में खाली बात हो रहा है अभी, ठीक है ना, बैंक कॉलम के बारे में खाली बात हो रहा है। जैसे हम उसको चेक दिए दिसंबर में, हमने मान लो उसको 18 दिसंबर को उसको चेक दिया, तो 18 दिसंबर को ही हमने माइनस कर दिया अपने कैश बुक में। चेक दिया शाम के समय 6 बजे उसको, और रात को हम कैश बुक में हर दिन का एंट्री करते थे, रात को आगे कैश बुक में हमने माइनस लिख दिया उसको, मान लो दस हजार रुपए का चेक दिया था, माइनस दस हजार हमने कर दिया। मैं अब इस खाली पहला नंबर पॉइंट के ऊपर डिस्कशन कर रहा हूं, ध्यान से सुनिएगा नहीं तो बहुत बड़ा दिक्कत आ जाएगा आपको। हमने उसको चेक दिया, दस हजार रुपए का चेक दिया, चेक देने के बाद पासबुक में अभी हमारा कोई एंट्री ही नहीं हुआ, हमने दस हजार रुपया अपना क्या कर दिया यहां पर, माइनस दस हजार कर दिया अपने कैश बुक में कि मेरे अकाउंट में जो भी अभी पैसा है उसमें से दस हजार रुपया माइनस हो जाएगा, ठीक है। लेकिन वह इंसान दिसंबर के महीने में चेक लेके बैंक गया ही नहीं। मेरी बात ध्यान से सुनिएगा, वह इंसान दिसंबर के महीने में चेक लेके बैंक में, मतलब मेरा जो चेक हमने उसको काट के दिया था, मेरा क्रेडिटर बैंक में पहुंचा ही नहीं लेकर के, बैंक में जाएगा तब ना मेरे अकाउंट से पैसा कटेगा। वह ले गया और अपने ड्रॉयर में रख दिया, बोला हम जनवरी में जाएंगे। क्या बोला, जनवरी में जाएंगे। और मैं इधर दुख से इधर चेक अपने कैश बुक में माइनस कर लिया था, लेकिन मेरे बैंक से पैसा कटा था क्या? जवाब देना आप लोग, मेरे बैंक से मनी कटा था? नहीं, क्योंकि वो तो चेक को बैंक में प्रेजेंट ही नहीं किया था। चेक को बैंक में प्रेजेंट करेगा तब ना मेरे अकाउंट से पैसा कटेगा। आप लोग मेरे को चेक लाके देगा, मान लो आप लोग मेरे को चेक लाके देगा फी का, मैं बैंक में वो चेक को लेके जाऊंगा तब तो आपके अकाउंट से पैसा कटेगा, मैं लाके इधर ड्रॉयर में रख दूंगा तब होगा नहीं। तो इसी तरह मैंने उसको चेक दिया, वह चेक लेके बैंक में गया ही नहीं। मेरे अकाउंट में मेन जो अकाउंट था जो बैंक मेंटेन करता था उसमें मेरा बैलेंस कटा था, मेरा बैलेंस नहीं कटा था, नहीं ना। लेकिन मैंने अपने कैश बुक में माइनस कर दिया था इस डर से कि मैंने उसको चेक दिया, मेरा तो पेमेंट कटने ही वाला है, दिसंबर में चेक दिया था तो दिसंबर में ही माइनस करूंगा। लेकिन मेरे पासबुक में वो मनी माइनस हुआ। मैं तीस तीस दिसंबर को, इकतीस दिसंबर में बोलो या थर्टी दिसंबर बोलो या फिर थर्टी फर्स्ट दिसंबर बोलो, मैं थर्टी फर्स्ट दिसंबर को जाकर के बैंक के पास अपना पासबुक अपडेट करने गया। पासबुक अपडेट किया तो देखो अरे मैंने सोहन को जो चेक दिया था ये तो पैसा ही नहीं कटा मेरे अकाउंट से, दस हजार रुपया कोई ट्रांजेक्शन ही नहीं हुआ दस हजार रुपए का, दस हजार का मैंने चेक दिया था, दस हजार रुपया मेरा कोई बैलेंस कटा ही नहीं इस महीने में। तब मैं क्या करूंगा, यहां पर टेन थाउजेंड रुपीज मेरा बैलेंस कोई कटा ही नहीं है इस पूरे महीने भर में। तब मैं क्या करूंगा, मेरे को डिफरेंस अराइज हो गया ना, डिफरेंस अराइज हो गया ना, मैं डिफरेंस बता रहा हूं। मेरा पासबुक में बैलेंस कटा था क्या? मेरे पासबुक में बैलेंस कटा था क्या? नहीं, लेकिन मैंने कैश बुक में मैंने माइनस कर दिया था ना, तो कैश बुक और पासबुक में डिफरेंस अराइज हो गया। पहला कारण था डिफरेंस अराइज होने का। दूसरा कॉजेज मैं आपको समझा रहा हूं, अभी मैं एक्सप्लेन कर रहा हूं कि पासबुक और कैश बुक में डिफरेंस किस वजह से आ सकता है, ठीक है। दूसरा कारण चेक पेड, ध्यान दीजिएगा, चेक पेड वाला मैं दूसरा एग्जांपल मैं दूंगा, चेक पेड वाला में मेरे एग्जांपल बदलेंगे, ये सब थोड़ा मैं मिटा रहा हूं, ठीक है ना, बहुत ड्राइंग हो जाएगा तो भी आपको समझने में दिक्कत होगा, इसलिए मैं इसको थोड़ा एक बार मिटा करके फिर से शुरू करता हूं नया एग्जाम्पल। दूसरा भाई देखो, दूसरा cheque paid, cheque paid into bank. Paid का मतलब होता है डिपॉजिटेड, पेड वर्ड का मतलब क्या होता है? डिपॉजिटेड। चेक वर्ड का मतलब, पेड का मतलब क्या होता है? डिपॉजिटेड। एकदम ध्यान से लाइव वाले बच्चे, आपको भी कोई दिक्कत हो, ये ना बेसिक्स जो मैं इतना बड़ा बड़ा लेक्चर दे रहा हूं आपको बेसिक्स का, ये अगर आपने समझ लिया ना तो ये चैप्टर से आपका एग्जाम्स में एट टू टेन मार्क्स पूरा सिक्योर हो गया, ठीक है, इतना आप समझ के चलो। तो आप थोड़ा फोकस अच्छे से बना के रखो इस पे, और आपको समझना भी पड़ेगा क्योंकि ये practical लाइफ में काम आने वाले हैं सारे चैप्टर्स।
Cheque paid into bank, paid मतलब क्या होता है? डिपॉजिटेड। इस बार मेरे को मेरा डेटर्स, ठीक है, मेरा डेटर्स, मेरा जब मैं बोलूं ना तो आप लोग अपना अपना भी समझ सकते हो, या फिर मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से सोचो, ठीक है। दो आपके पास रास्ते हैं सोचने का। मान लो चाहे मैं किसी और का नाम लिखता हूं तो सबको समझ में आएगा, ठीक है, कोई और का नाम लिखता हूं, जैसे मान लो राजू, ठीक है, राजू को उसका डेटर्स ने क्या किया, राजू को उसका डेटर्स ने एक चेक दिया, डेटर्स उसका नाम, डेटर्स का नाम है मान लो मोहन, ठीक है, राजू का डेटर्स मोहन है, राजू उसका क्रेडिटर है, राजू को मोहन ने क्या दिया, चेक दिया। और राजू को जब चेक मिलेगा किसी पार्टी से, जैसे मान लो मेरे को अपने किसी स्टूडेंट से चेक मिलेगा तो मैं क्या करूंगा, बैंक लेके जाऊंगा, मेरे को तो पैसा चाहिए तो बैंक लेके जाना होगा हमें। ऐसे ही राजू को मोहन से एक चेक मिला और राजू उस चेक को लेकर के बैंक में पेड कर दिया। चेक पेड यानी deposited into bank but not yet collected by the bank, not yet collected by the bank. For example, for example मान लीजिए आप अगर 29 दिसंबर को बैंक में पैसा आप दिसंबर में मोहन ने राजू को चेक दिया 28 दिसंबर को, कब दिया? और उस चेक को लेकर के राजू बैंक में कब डिपॉजिट किया? 29 दिसंबर को किया। अब 29 दिसंबर को वह जमा किया तो वह समझ रहा था कि 30 तारीख तक हमारा चेक क्लियर हो जाएगा या 31 तक तो क्लियर हो ही जाएगा, क्लियर हो जाएगा मतलब मेरे अकाउंट में पैसा आ जाएगा, ठीक है। फिर से यहां पर हम वो बना लेते हैं, ये पीबी है और ये सीबी है, ठीक है, ये सीबी है, कैशबुक है। जब हम चेक ले जाके बैंक में जमा करेंगे, अगर मान लो मेरे को मेरे किसी डेटर्स से चेक मिला, ठीक है, हम उसको ले जाकर के बैंक में जब जमा करेंगे तो हमने अपने कैशबुक में क्या कर दिया था, डेबिटेड कर दिया था, प्लस होने वाला है, यानी कैशबुक में हमारा पैसा बढ़ने वाला है, इसलिए हमने कैशबुक में उसको प्लस कर दिया। और बैंक में ले जाकर हमने ठीक दिसंबर के महीने में मिला था, दिसंबर में ही किया, तो हमारा दिसंबर में ही पैसा आना चाहिए था, लेकिन बैंक वाले ने उसको कलेक्ट नहीं किया। Not yet collected का मतलब बैंक वाला थर्टी फर्स्ट को मेरा चेक डाला ही, थर्टी फर्स्ट को डाला तो थर्टी फर्स्ट को क्लियर नहीं हुआ, और मैं थर्टी फर्स्ट को क्लियर नहीं हुआ, कब क्लियर होगा? जनवरी में जाके दो तीन पांच किसी तारीख को हो सकता है। तो ऐसे सिचुएशन में मैं थर्टी फर्स्ट दिसंबर को अपना पासबुक अपडेट किया। हर महीने की लास्ट तारीख को हम पासबुक अपडेट करते हैं। क्यों करते हैं? क्योंकि हमारे को पासबुक से कैशबुक को रिकंसाइल करना रहता है। क्यों, क्या करना रहता है? पासबुक से कैशबुक को मैच करना रहता है। हमने थर्टी फर्स्ट दिसंबर को अपना पासबुक अपडेट किया और हमने देखा कि हमारे पासबुक में मनी बढ़ा था क्या?
नहीं। पासबुक में कुछ हुआ ही नहीं है, पासबुक यूं का यूं पड़ा हुआ है, मतलब उसमें कोई ट्रांजैक्शन हुआ ही नहीं है मेरे अकाउंट में। हमने जो चेक डाला है उसको बैंक वाला अपने पास ही रख लिया था, अभी तक कलेक्शन में भेजा ही नहीं था। कलेक्शन में भेजने का मतलब जिसका, जिसने मेरे को चेक दिया था ना, उसका अकाउंट से पैसा कटेगा, मेरे अकाउंट में पैसा आएगा, है ना। तो कोई ट्रांजैक्शन ही नहीं हुआ था और इधर हमने क्या करके रख दिया था, प्लस, यानी कैश बुक में मनी बढ़ गया था और पासबुक में मनी अभी तक नहीं बढ़ा था। तो फिर से डिफरेंस अराइज, पता चला, दो डिफरेंस हुआ। इस तरह से डिफरेंसेस आएंगे, इस तरह से डिफरेंसेस आएंगे। Yes, you are again correct, you are again correct. फिर इसके बाद से तीसरा पॉइंट, तीसरा पॉइंट डिफरेंस का क्या हो सकता है, तीसरा पॉइंट नंबर थ्री, ये तो आप लोगों के साथ भी होता है जो तीसरा नंबर पॉइंट मैं आपके, आपको बताने जा रहा हूं, कभी आपने भी ये रियलाइज किया होगा। थ्री नंबर पॉइंट मेरे बच्चों, इंटरेस्ट एंड डिविडेंड। हमें इंटरेस्ट कब मिलता है बैंक से? जब बैंक में हमारा बैलेंस होता है ना, अगर मान लो आपका सेविंग अकाउंट है और सेविंग अकाउंट में आपका दो लाख रुपया पड़ा हुआ है, तो आपको हर क्वार्टरली या हाफ ईयरली आपके अकाउंट में इंटरेस्ट आ जाता है, कुछ दो हजार रुपया, अठारह सौ रुपया, पंद्रह सौ रुपया, कुछ भी एक अमाउंट आपका ऑटोमेटिकली आपके अकाउंट में बढ़ जाता है। वह पैसा किस चीज का होता है? इंटरेस्ट का होता है। जब हमारा बैलेंस बैंक में रहेगा तो हमें इंटरेस्ट मिलता है। डिविडेंड कब मिलता है? जब हम किसी कंपनी के शेयर में पैसे लगाते हैं ना, तो वह कंपनी हमें क्या देती है? डिविडेंड देती है। ठीक है, अब क्या हुआ ना कि चलो मैं डिविडेंड को थोड़ा थोड़ा कुछ मिनट के लिए साइड करता हूं, इंटरेस्ट पे समझाता हूं। मान लीजिए आपके अकाउंट में बैंक वाला ने इंटरेस्ट क्रेडिट कर दिया था। अच्छा, जब आपका इंटरेस्ट बैंक वाला आपको देगा तो आपके अकाउंट में मनी क्रेडिटेड होगा कि डेबिटेड होगा? क्रेडिटेड होगा। जब भी आपका बैंक में मनी, कोई भी तरह का मनी बढ़ेगा, आप जमा करोगे तब मनी बढ़ेगा, या कोई दूसरा आपके अकाउंट में पैसा जमा करेगा तब बढ़ेगा, या ब्याज का पैसा आपके अकाउंट में आएगा तब भी आपका बैलेंस बढ़ेगा। जब भी आपके अकाउंट में मनी बढ़ेगा ना, तो बैंक वाला उसको क्रेडिटेड करेगा। क्रेडिटेड यानी पासबुक में वह मनी क्या होगा? क्रेडिटेड। बैंक में पैसा बढ़ना, अकाउंट में पैसा बढ़ना क्रेडिटेड होता है। ठीक है, लेकिन वही, वही ट्रांजैक्शंस को जब आप अपने कैश बुक में लिखते हो तो क्या लिखते हो? डेबिटेड लिखते हो। आप अपने घर वाला जब खाता में लाके लिखोगे तो उसको डेबिट साइड में लिखोगे, लेकिन बैंक वाला उसको क्रेडिटेड करेगा। Are you getting my point? ठीक है, क्योंकि ये पासबुक में वो क्रेडिट करता है। तो बैंक वाला ने आपके अकाउंट में इंटरेस्ट का पैसा भेज दिया था, लेकिन आपको उस बात की जानकारी भी नहीं थी। आप लोग देखोगे ना, हजारों मैसेज आपके पास बैंक से आते हैं ना, जब भी कोई ट्रांजैक्शन करते हो तो बैंक से पैसा आ, मैसेज आ जाता है, लेकिन इंटरेस्ट का पैसा जब बैंक भेजता है उसका मैसेज नहीं आता है। ठीक है, हमारा भी एक छोटा सा अकाउंट है, ज्यादा पैसा नहीं है उसमें, लेकिन उसमें हमारे पास भी इंटरेस्ट अगर आता है तो मैसेज नहीं आता है।
समझ में आ रहा है ना? इंटरेस्ट का मैसेज ही नहीं आता है, किसी के अकाउंट में नहीं आता है। तो आपने क्या किया, पासबुक में, listen to me very carefully, passbook में आपका बैंक ने मनी बढ़ा दिया था, लेकिन कैश बुक में आपका मनी बढ़ा क्या? जब आप अपडेट कराकर लाए पासबुक तो देखे अरे मेरे अकाउंट में तो पंद्रह सौ रुपया इंटरेस्ट का आ गया है और कैश बुक में हमने पंद्रह सौ लिखा ही नहीं है, क्योंकि आपके पास तो इंफॉर्मेशन ही नहीं था, तो आप लिखोगे कैसे? इंफॉर्मेशन तो तब आपको मिलेगा जब आप अपना पासबुक अपडेट करेंगे। क्लियर? तो फिर से डिफरेंस आपको देखने को मिला, पासबुक में मनी बढ़ गया था, कैश बुक में नहीं बढ़ा था, अगेन डिफरेंस। तो मैं अभी आपको पॉइंट ही क्या बता रहा हूं, causes of the difference between the passbook balance and cash book balance, यही मैं आपको बता रहा हूं। क्लियर? तीसरी बात, आपका जितना मिनट का लेक्चर छूट गया बाद में रिप्ले कर लेना, ठीक है, पूरा ऑप्शन है आपके पास करने का। इसके बाद number four point, direct deposit made by parties, direct deposit made by parties, ठीक है। अभी आप लोग जाओगे, अभी क्लासरूम से जैसे आप बाहर निकलते हो ना, तो देखोगे उधर हमारा पूरा स्कैनर वगैरह लगा हुआ है पूरा एकदम क्लास में, पैसा भेजने वाला, मतलब तुम लोग जो पेमेंट करता है उसका स्कैनर लगा हुआ है बाहर में, ठीक है, अकाउंट नंबर भी लिखा हुआ है, समझ में आ रहा है ना। किसी स्टूडेंट ने मेरे को बिना बताए और मेरे अकाउंट में मनी ट्रांसफर कर दिया, समझ में आ रहा है ना। और हमारे पास भी इतना टाइम नहीं है कि हम उस बच्चे से क्या करेंगे, पूछने गए कि पैसा भेजा है नहीं भेजा है, वो भेज चुका था, वो अपना रिलैक्स था कि सर जब पूछेंगे तो हम बोल देंगे सर हम इस तारीख को भेजे थे, हमारे पास प्रूफ भी है। तो उसने मेरे अकाउंट में मनी डिपॉजिट, इसको बोलते हैं ना डायरेक्ट डिपॉजिट, इसको क्या बोलते हैं हम लोग, direct deposit, direct deposit made by customer, इसको क्या बोलते हैं, direct deposit made by customer. यानी कस्टमर आपका आपको बिना बताए आपके अकाउंट में पैसा डाल दिया, डिपॉजिट कर दिया, तो आपका पासबुक में मनी क्या हो जाएगा, क्रेडिटेड। लेकिन कैश बुक में तो आपने नहीं बढ़ाया क्योंकि आपको इस बात का इंटीमेशन ही नहीं था, इंफॉर्मेशन ही नहीं था। इंटीमेशन मतलब इंफॉर्मेशन होता है, आपको इस बात की इंफॉर्मेशन ही नहीं थी, तो अगेन आपको पासबुक और कैश बुक में डिफरेंस देखने को मिलेगा। लेकिन अगर आपका कस्टमर जब पैसा डालता और तुरंत आपको इन्फॉर्म करता, तब आप अपने कैश बुक में लिख चुके होते, लेकिन सम्स में बोलेगा कि direct deposit made by the customer but not informed, informed to us, तो ऐसे सिचुएशन में डिफरेंस अराइज होगा। तो ये चौथा कारण है। इसके बाद चौथा कारण है। इसके बाद नेक्स्ट पांचवा नंबर क्या है, direct payment made by bank. Direct payment, अभी कभी-कभी ऐसा भी रहता है ना, बहुत सारे जो बड़े लोग हैं, ठीक है, हम लोग तो गरीब लोग हैं, छोटे लोग हैं, हम लोग को तो दो दो रुपए का हिसाब रखते हैं, ठीक है, लेकिन जो बड़े लोग हैं उनकी क्या बात होती है भाई, जो बड़े लोग हैं उनकी बात होती है ना कि उनके अकाउंट में लाखों करोड़ों रुपए पड़े होते हैं। क्लियर है? मैं एग्जांपल दे रहा हूं, ये वाला समझाने के लिए मैं बात बोल रहा हूं, डायरेक्ट पेमेंट वाला बात समझाने के लिए मैं बात बोल रहा हूं। अब इनका जैसे मान लीजिए इनका क्लब का मेंबरशिप ही कटेगा, इनका जिम का पैसा, जिम जेड से होता है कि जे से होता है, जी होता है, अच्छा जिम, अच्छा जो भी होता है हमको उतना नहीं पता रे बाबा, ठीक है ना, जी से होता है। जिम का पैसा कटेगा, इनके बच्चे का स्कूल का फी कटेगा, चिल्ड्रंस का स्कूल का फी कटेगा उनका हर महीने महीने, एलआईसी का प्रीमियम कटेगा। तो इन लोगों ने बैंक को इंस्ट्रक्शंस दे दिया बड़े लोग कि देखो हमारे पास ना किसी भी हमसे पैसा पाने वाले का ना मेरे पास फोन नहीं आना चाहिए कि सर आपका ये पेमेंट बाकी है, नहीं तो बैंक वालों को लोग बोलते हैं हम तुमको धोएंगे फिर। हमारे पास किसी का ये मैसेज नहीं आना चाहिए, फोन नहीं आना चाहिए कि सर आपसे हम इतना पैसा पाते हैं, आप जमा करा दो, क्रेडिट कार्ड का पेमेंट हुआ। इन लोगों ने बैंक वाले को इंस्ट्रक्शंस दे दिया है बड़े पार्टीज लोग कि हमारा डायरेक्ट पेमेंट कर देना आप बैंक को। बैंक को बोला है कि जो जो पेमेंट हमारा ड्यू है एवरी मंथ हर महीने कटेगा उसको आप डायरेक्ट पेमेंट कर देना विदाउट गिविंग मी इंस्ट्रक्शंस। हम आपको एक बार बोल दिया, आप पूरे साल भर बाद आप हर महीने महीने ये पेमेंट करते रहना, हमें जब रोकना होगा तो हम आपको खबर करेंगे। तो इसको बोलते हैं direct payment made by the bank, मतलब कस्टमर के बिहाफ पे, listen to me very carefully, customer के बिहाफ पे बैंक वाले ने डायरेक्ट पेमेंट कर दिया। अब जब जब बैंक वाला पेमेंट करेगा तो पासबुक में मनी डेबिटेड होता जाएगा, लेकिन आपने कैश बुक में एंट्री किया क्या? कैश बुक में एंट्री हुआ क्या? नहीं हो पाया, क्योंकि वो तो डायरेक्ट पेमेंट बैंक वाला कर रहा था, हमारे पास कोई इसकी खबर ही नहीं थी। जब हमें पासबुक हम अपडेट करेंगे फिर कैश बुक से मिलाएंगे तब हमें पता चलेगा कि पासबुक में काफी बैलेंस कम हो गया है और कैश बुक में हमने बैलेंस कम ही नहीं किया था। तो फिर से डिफरेंस देखने को मिलेगा आपको। ये सारे कारण है जहां पर डिफरेंसेस क्रिएट होते हैं पासबुक और कैश बुक के बीच में। क्लियर? फिर नेक्स्ट छह number point, credit given by the bank on account of interest. वही ब्याज वाला, ब्याज का पैसा आपके अकाउंट में अचानक बढ़ गया तो आपको फिर भी पता नहीं होता है। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट आपका debit given by the bank on account of interest on overdraft और बैंक चार्जेज। ये ध्यान से देखो, डेबिट गिवन, डेबिट गिवन मतलब आपका अकाउंट से पैसा कटना, बैंक डेबिट करता है मतलब अकाउंट से पैसा काटता है। अच्छा, आप एटीएम सब लोग यूज करता है ना, अभी बहुत सारे सारे बच्चों का लगभग लगभग अकाउंट ओपन हो ही गया होगा, बहुत सारे लोग पीजी में पढ़ते हैं उनका तो अकाउंट होगा ही होगा, मतलब पीजी में पढ़ते हैं ना, पीजी में रहते हैं, सॉरी पढ़ते तो EDUKUNJ में है। हाँ, तो भाई ऐसे बच्चों के लिए क्या है कि आपका अकाउंट है, आप जब भी कभी एटीएम से पैसा निकालते हो तो मैसेज आपके फोन में जो आता है उसमें क्या लिखा रहता है, your account is debited with rupees. कभी लिखता है क्रेडिटेड विथ रुपीज? क्रेडिटेड तब लिखता है जब मम्मी पापा पैसा जमा करते हैं वहां पर, तब लिखता है ना, समझ में आ रहा है ना। तो भाई जब भी आपका ना बैंक वाला ओवरड्राफ्ट, जानते हो क्या होता है? बैंक में करंट अकाउंट में ओवरड्राफ्ट की फैसिलिटी मिलती है। करंट अकाउंट में जो बिजनेस का अकाउंट होता है उसको बोलते हैं करंट अकाउंट, है ना, वो सेविंग अकाउंट नहीं होता है। जैसे हमारे EDUKUNJ ACADEMY का करंट अकाउंट है, ठीक है, EDUKUNJ ACADEMY का करंट अकाउंट, अगर उसमें निगेटिव बैलेंस हो गया, ओवरड्राफ्ट को निगेटिव बैलेंस बोलते हैं, उस पे बैंक वाला हमसे क्या लेगा, इंटरेस्ट लेगा, तो हमारे अकाउंट से पैसा वो तुरंत काट लेगा। या फिर बैंक बहुत सारे हमें सर्विसेज देता है, फॉर एग्जाम्पल हमारा अकाउंट एक साल तक मेंटेन करना, हमें इसमें से बहुत सारे डेबिट क्रेडिट का इंफॉर्मेशन भेजना, एटीएम कार्ड जो देता है उस कार्ड की चार्जेज वो एवरी ईयर लेता है, जो एटीएम आप इस्तेमाल करते हो उसका। तो बैंक ने सब ले दे के एक छह महीना में हमसे चार सौ रुपया का चार्ज काटा। फॉर एग्जाम्पल मैं बोल रहा हूं, छह महीने में चार सौ रुपया का चार्ज काटा, तो उसका मैसेज मेरे पास नहीं है, चार सौ रुपया जो चार्जेस कटा उसका भी मैसेज नहीं आता है। जो बैंक अपनी सर्विस चार्जेस काटता है ना, उसका मैसेज आपके पास नहीं आता। जब आप पासबुक अपडेट करते हो तभी उसमें लिखा रहता है बैंक चार्जेस इतना। आप देख लो, कभी आपके पास उसका मैसेज आए तो बताना हमें, नहीं आता है, कोई भी बैंक नहीं भेजता है, ठीक है। तो यहां पर आपका बैंक चार्जेस कट गया, मतलब अकाउंट आपका माइनस हो गया, लेकिन आपका कैश बुक में आपने माइनस नहीं किया अभी तक, क्योंकि आपको खबर नहीं है, तो फिर से कैश बुक और पासबुक में आपको डिफरेंस देखने को मिलेगा। Next point, bill collected by bank. आपको मैं एक चैप्टर पढ़ाऊंगा जिस चैप्टर का नाम है बिल्स ऑफ एक्सचेंज। उस चैप्टर का नाम है बिल्स ऑफ एक्सचेंज। इसमें क्या होता है ना, जैसे मान लो मैं सेलर हूं, जितने लोग मेरे से गुड्स क्रेडिट में परचेज करता है मैं उनके ऊपर बिल ड्रॉ कर देता हूं। बिल ड्रॉ करता हूं, वे लोग बिल को एक्सेप्ट करते हैं और मेरे से प्रॉमिस करते हैं एक्सेप्टेंस के थ्रू कि मैं आपको एक महीने बाद या दो महीने बाद या फिर तीन महीने बाद पेमेंट कर देंगे। अब मेरे पास हजारों की संख्या में बिल्स हैं, क्योंकि मेरे हजारों क्रेडिट में परचेज करने वाले डेटर्स हैं। अब हजारों बिल्स हम धंधा करेंगे, मतलब अपना गुड्स बेचेंगे, बिजनेस को बड़ा करेंगे ना लेके बिल्स बैठे रहेंगे कि कब किसका पैसा हमें जाके उठाना है बैंक से। कभी किसी का हर दिन चार पांच बिल का ड्यू डेट आता है, हर दिन, मतलब एक दिन पे सब नहीं होने वाला है, अलग अलग डे पे अलग, जैसे हमारे यहाँ पे अलग अलग डे पे अलग अलग बच्चे एडमिशन लेते हैं, समझ में आ रहा है ना। तो हम हर दिन बिल्स लेके बैठे रहेंगे, चलो आज जाके इसका पैसा उठाना है बैंक से, इसका पैसा उठाना है, ये पॉसिबल है? नहीं पॉसिबल है। तो ट्रेडर क्या करता है ना, बिजनेसमैन क्या करता है, बैंक वाला को बुलाता है, बोलता है तू बेटा यही काम करता है ना, पैसा इधर उधर करने का, तो ये सारा बिल्स मेरा एक हजार बिल्स है, सब उठा के लेके जा, सारा का सारा बिल्स मेरा उठा के लेके जा, और जब जिसका ड्यू डेट आएगा ना उनसे पैसा कलेक्ट कर लेना, हम उसके लिए तुमको चार्जेस देंगे, ठीक है। और बैंक को ये रिस्पॉन्सिबिलिटी दे देता है ट्रेडर, क्योंकि उसको क्या करना है, अपना धंधा करना है, माल बेचना है, उसको अपना गुड्स बेचना है, अपना सर्विस प्रोवाइड करना है, वह इस काम में क्यों लगा रहेगा, ठीक है। तो बैंक को रिस्पॉन्सिबिलिटी दे देता है, सारा बिल्स उठा के एक हजार बिल्स था, सबका सब दे दिया। अब बैंक वाला वह मनी कलेक्ट करेगा, जब कलेक्ट करेगा बैंक वाला तो हमें थोड़े ना खबर है कि कब किसका बिल का पैसा हमारे पास कलेक्ट हो रहा है, वो तो खबर किसके पास है, बैंक के पास। बैंक हमारे अकाउंट में पैसा कलेक्ट कर करके और क्रेडिटेड करते जा रहा है, तो हमारा पासबुक में बैलेंस बढ़ गया, लेकिन कैश बुक में हमने बढ़ाया क्या, कैश बुक में हमें खबर ही नहीं है कि कब कब किसका बिल कलेक्ट हो रहा है, तो फिर से डिफरेंस देखने को मिलेगा। ये बिल्स कलेक्शन वगैरह मैं बिल्स ऑफ एक्सचेंज में आपको बेहतर तरीके से डिलीवर करूंगा, ठीक है। अच्छा।
Dishonour of bill discounted with the bank, bill discounted with the bank, ये बिल्स, ये भी फिर से बिल्स ऑफ एक्सचेंज चैप्टर में ही मैं आपको पढ़ाऊंगा, लेकिन ये मेरे को समझाना पड़ेगा डिजॉनर क्या होता है। अभी के लिए एक बार टेम्पररली मैं आपको बोल देता हूं, डिजॉनर बाउंस कर जाना, मतलब जिस डेट पे उस बिल्स का पैसा मिलना था ना, उस डेट पे पैसा नहीं मिलना, तो बिल्स क्या हो जाता है, डिजॉनर। और हमने बैंक से पहले ही उस बिल का मनी ले लिया था, इसको बोलते हैं हम लोग डिस्काउंटिंग विद the bank. जैसे मान लो मेरे, मैंने किसी के ऊपर बिल ड्रॉ किया था पांच हजार रुपए का, ठीक है, और वह बिल का पैसा मेरे को तीन महीने बाद मिलना था, लेकिन हम बैंक के पास जा करके और वो बिल दिखाएंगे तो बैंक हमको आज ही पैसा दे देगा, बोलेगा कि ये बिल हमें दे दो और ति-, जो पैसा है लेके जाओ, पांच हजार के बदले हम तुमको चार हजार पांच सौ रुपया दे रहे हैं, पांच सौ रुपया हम चार्ज काट लिए, और हम तीन महीने बाद उससे पैसा तु, तुम नहीं लेकर के हम कलेक्ट कर लेंगे। समझ में आ रहा है ना, बैंक का इसमें कमाई होता है, पांच सौ रुपया मेरे से कमाया और उससे भी पूरा पैसा लेगा, समझ में आ रहा है ना। तो ये हमने बैंक से पैसा ले लिया था और फिर जब ड्यू डेट आया तो वो आदमी बैंक को पैसा नहीं दे पाया, डिजॉनर कर दिया, मतलब बाउंस कर दिया। तब ऐसे समय में डिजॉनर ऑफ चेक, ऐसे समय में फिर से हमारा बैंक, अब, अब ऐसे समय में बैंक वाला हमसे बिना बोले हमारे अकाउंट से पैसा फिर काट लेगा। बैंक को तो तीन महीना बाद पेमेंट चाहिए, वो हमें फोर्टी फाइव हंड्रेड पहले दे चुका था और बोला था कि जो पांच हजार रुपया हम जिससे, जिससे तुम पैसा पाते हो उससे हम कलेक्ट कर लेंगे, और वो आदमी जिससे हम पैसा पाते थे बैंक वाला को पैसा नहीं दिया ड्यू डेट पे, जिस दिन तारीख, तारीख था उस दिन पैसा नहीं दिया, तो बैंक वाला किसके पास जाएगा? फिर से मेरे अकाउंट को घुराया, मेरे अकाउंट से पांच हजार रुपया काट लिया, तो मेरा बैलेंस गिर गया ना, लेकिन हमारे कैश बुक में हमारा बैलेंस माइनस किया हुआ है, तो फिर से डिफरेंस देखने को मिलेगा। ये सारे डिफरेंस के कारण होते हैं। या कुछ एरर्स एंड ओमिशन होना, एरर्स ओमिशन मतलब होता है भूल, भूल जाना, लिखना भूल जाना, और एरर का मतलब होता है गलत लिख देना। जैसे मान लो सिक्सटीन थाउजेंड डिपॉजिट हुआ और हमने सिक्सटीन हंड्रेड लिख दिया, एक जीरो गलत लिख दिया, तो ये सारी चीजें हमारी जो है ये पासबुक और कैश बुक के बीच डिफरेंस क्रिएट करता है। Now my dear students, we are going to study यहां पर बैंक Reconciliation Statement। हम रिकंसाइल ही क्यों करते हैं? आपके मन में भी ये सवाल होगा कि सर रिकंसाइल करने का क्या है जरूरत है इतना, ठीक है, ताकि अच्छा ये हम पर्सनल सेविंग अकाउंट के बारे में पढ़ा रहे हैं ना बिजनेस के करंट अकाउंट के बारे में पढ़ा रहे हैं। हमने बोला कि सेविंग के पॉइंट ऑफ व्यू से भी आप सोच सकते हो, लेकिन मेनली ये पढ़ा रहे हैं हम किसके लिए, बिजनेस के लिए। बिजनेस में हमें तो बैलेंस का एक्यूरेसी मेंटेन करके चलना है, ठीक है।
तो हम अपने बुक ऑफ अकाउंट्स और अपने बैंक अकाउंट का करेक्टनेस को मेंटेन करने के लिए, करेक्ट रखने के लिए हम बैंक Reconciliation Statememt प्रिपेयर करते हैं। दूसरा, हम internal check system, internal check होता है मतलब अपने बिजनेस में इंटरनली कुछ प्रॉब्लम तो नहीं हो रहा है, इंटरनली हम अपने अकाउंट्स को गड़बड़ तो नहीं कर रहे हैं, इसके लिए हम क्या करते हैं, बैंक Reconciliation Statememt प्रिपेयर करते हैं। डेप्ट रिकवरी के लिए, प्रॉम्प्ट मतलब होता है फास्ट, फास्ट डेप्ट रिकवरी करने के लिए हम क्या करते हैं, बैंक Reconciliation Statememt बनाते हैं कि हर महीना अगर हम स्टेटमेंट बनाएंगे तो हर महीना के एंड पे हमें पता चल जाएगा कि किससे किससे हमें पैसा नहीं मिला है, फिर उससे मांगना शुरू कर देंगे। ठीक है, इसके लिए हम BRS तैयार करते हैं। समझ में आ रहा है मेरी बात? इसके बाद valued practice for internal control और basis need for audit. Audit तो एक सब्जेक्ट का ही नाम है भाई, अभी तो मत ही समझो ऑडिट का मतलब क्या होता है, सब्जेक्ट है पूरा। हंड्रेड मार्क्स का आपको पढ़ना है सीए में इंटरमीडिएट और सीए इंटरमीडिएट दोनों में, कॉलेजेस में भी आपको हंड्रेड मार्क्स का पढ़ना है। अब बोलो, ठीक है, तो अभी इस सब्जेक्ट का नाम है, किताब का नाम है ये आपको हंड्रेड मार्क्स का, तो अभी इसके बारे में ना जानो तुम लोग, तबियत खराब होगी। अब देखो भाई, BRS जो हम प्रिपेयर करते हैं, बैंक Reconciliation Statememt जो हम प्रिपेयर करते हैं, उसके जो सम्स होते हैं ना, प्रॉब्लम सम्स, वो चार टाइप के होते हैं। My dear students, BRS जो हम लोग सम्स बनाते हैं ना, इसके जो प्रॉब्लम सम्स होते हैं ये कितने टाइप के होते हैं, चार टाइप के होते हैं। टाइप चार होता है इसका, ठीक है। Preparation of the bank Reconciliation Statememt, types of problems कितने हैं इसके, चार हैं। मतलब चार तरीके से सम का पूछने का तरीका हो सकता है एग्जाम्स में, चार तरीके से आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है, समझ गए। और चारों तरीके का सॉल्यूशन भी चार तरीके से होता है। ऑब्वियसली क्वेश्चन चार है तो आंसर भी चार ही होंगे ना। हाँ, तो भाई पहला वे क्या है, हमने आपको बताया कैश बुक, हमने आपको बताया मेरे बच्चों सीबी और पीबी, कैश बुक और पासबुक। कैश बुक में भी दो कॉलम होते हैं, डेबिट और क्रेडिट। पासबुक में भी दो कॉलम होते हैं, डेबिट और क्रेडिट। ध्यान दो, ये चारों बॉक्स समझाने के लिए मैं इतना सारा चीज समझा रहा हूं आपको। इस चैप्टर में ना है बहुत आसान चैप्टर, लेकिन समझाना बहुत है इसमें। मतलब डायरेक्टली क्वेश्चन कराने लगू ना तो हो सकता है आप लोग याद कर लो, जैसा कि CLASS-11 में आप लोग याद कर लेते थे, ठीक है, याद कर लेते थे। लेकिन अभी तो भाई यहाँ पे तो कंसेप्ट आपको क्लियर रखना है, कंसेप्ट, क्योंकि आप अब प्रोफेशनल बनने जा रहे हो तो आपको कंसेप्ट क्लियरेंस चाहिए, ठीक है। अच्छा, कैश बुक में डेबिट होने का मतलब पैसा बढ़ना, मैं कैश बुक की अभी बात कर रहा हूं, तो मेरे को ठीक से आप लोग रिप्लाई करना, जिनको दिक्कत होगा रिप्लाई करो, अपने मुंह खोल के बोलो, ताकि गलती होगा तो मैं करेक्शन करूंगा। लाइव वाले बच्चे भी टाइप करो, एकदम स्पीड में टाइप करने की कोशिश करो। कैश बुक में डेबिट होने का मतलब पैसा बढ़ना कि कम होना?
मैं उनका भी इंतजार कर रहा हूं, लाइव वाले बच्चों का भी रिप्लाई का। कैशबुक में पैसा डेबिट होने का मतलब, अगर कैशबुक में हम डेबिटेड कर रहे हैं तो मनी बढ़ेगा कि कम होगा? रिप्लाई एक भी जन करो यार, इतने सारे जन देख रहे हो classes. Increased, very good answer, बढ़ेगा बढ़ेगा, एकदम सही एकदम सही, सब सब आंसर कर दिया, एकदम सही, सबका करेक्ट है। इधर का सारे बच्चे लोगों ने सही आंसर दिया था, जो लोग फेस टू फेस में बैठ के क्लास कर रहे हैं, बढ़ेगा। मतलब कैशबुक में डेबिट होने का मतलब पैसा का इंक्रीज होना, क्लियर है, इंक्रीज होना। लेकिन पासबुक में डेबिट होने का मतलब डिक्रीज होना। पासबुक में डेबिट होने का मतलब क्या होता है? डिक्रीज होना। और कैश, कैशबुक में मनी क्रेडिटेड होने का मतलब क्या हुआ? डिक्रीज। और पासबुक में मनी क्रेडिटेड होने का मतलब इंक्रीज। जैसे कि आपका जब भी पैसा अकाउंट में बढ़, अकाउंट में आपका मैसेज आया your account is credited with rupees two thousand, मतलब आपका पासबुक में पैसा बढ़ गया। ठीक है, डिजिटल जमाने में आपके पास मैसेज आता है, आप अपने फोन के एप्लीकेशन से चेक कर सकते हो। लेकिन पहले क्या होता था, पहले तो लोग पासबुक लेके दौड़ते रहता था बैंक, है ना। तो पासबुक में क्रेडिटेड होने का मतलब मनी बढ़ना। ये चार बात क्लियर हो गया सभी लोगों का, I hope so सारे students लोगों का ये चीज क्लियर है। हाँ, नहीं क्लियर है, किसी बच्चे को ऐसा लग रहा होगा कि सर हमारा अभी तक क्लियर नहीं है, लाइव में भी जो बच्चे देख रहे हैं और उनको अगर अभी पूछने में अच्छा नहीं लग रहा है तो प्लीज आप क्लास के बाद मेरे को फोन कर लो, मैं आपको बताऊंगा। ठीक है, ऐसा भी अगर किसी का भी ये समस्या होगा तो मैं बताने को तैयार हूं। ठीक है, अच्छा भाई, और ये लेक्चर तो आपके पास रहेगा ही, दो बार पांच बार सुनने के लिए, हजारों बार सुन सकते हो, लेक्चर आपके पास ही रहेगा। देखो तो चार टाइप क्या क्या हो सकता है, from the given cashbook balance और पासबुक बैलेंस और बोथ। मतलब चार टाइप के सम्स जो होते हैं, ये आपको यहां से सम्स शुरू होगा from the given cashbook balance और पासबुक बैलेंस और बोथ। मतलब कैशबुक बैलेंस से क्वेश्चन शुरू होगा या पासबुक बैलेंस से क्वेश्चन शुरू होगा, पहला टाइप क्वेश्चन का। दूसरा, from the extract of the cashbook as well as passbook relating to the same month. Same month के पासबुक का एक्सट्रैक्ट और कैशबुक का एक्सट्रैक्ट जो रहेगा उससे क्वेश्चन बनेगा। फिर प्रिपरेशन ऑफ द एक अमेंडेड कैशबुक होता है, कैशबुक अमेंडेड कैशबुक बनाना होता है, और फिर बैंक Reconciliation Statement बनाते हैं। और फिर यहां पर preparation of an amended cashbook and Reconciliation Statement from the extract of the cashbook as well as passbook relating to the same month. तो इसमें जो चार आपने देखा ना ए बी सी डी, इसमें सबसे ज्यादा बार एग्जाम्स में पूछा जाता है ये, मतलब मोर देन 75% चांसेस होते हैं ये टाइप आने का। ठीक है, और नहीं तो नेक्स्ट, नेक्स्ट चांसेस इसका होता है सी नंबर का, सेकंड चांस, ये और ये कम पूछे जाते हैं एग्जाम्स में।
चार टाइप। अब इस चार के अंदर हम ए नंबर पे ऑब्वियसली ए नंबर का ज्यादा चांसेस कितना का होता है, 75% प्लस परसेंटेज चांसेस है इसके पूछे जाने का। तो फोकस्ड पहले हम लोग इसको रख के समझेंगे, ठीक है। इसके ऊपर अभी तो इसके ऊपर हमारा जो चर्चा शुरू होगा ना वो एकदम मतलब तीन क्लास के बाद ही होगा। तो आप बी, सी और डी पे अभी फोकस मत रखो। ये हेडिंग अगर किसी को कम भी समझ में आया होगा कि सर क्या क्या पढ़ के समझा दिए, तो कोई घबराने की बात नहीं है। जब मैं ये बी, सी और डी नंबर टॉपिक पढ़ाऊंगा तो हेडिंग ऑब्वियसली समझा के ही पढ़ाऊंगा। तो आप पहले ए पे फोकस रहो, ठीक है ना। From the given cashbook balance and passbook balance. अब हमारा जो क्वेश्चन चालू होगा ना, चार टाइप से क्वेश्चन चालू होता है। टाइप ऑफ प्रॉब्लम्स जो है चार टाइप से चालू होगा क्वेश्चन अपना। ये हम लोग ए नंबर के अंदर अभी पढ़ाई करने जा रहे हैं। ए नंबर के अंदर preparation of the bank reconciliation statement from the given cashbook balance और पासबुक बैलेंस और बोथ। ये जो ए में यहां लिखा हुआ था वही बात यहां पर भी लिखा हुआ है, आप मिला लिए हो, सेम टू सेम बात लिखा हुआ है, एक डॉट का भी फर्क नहीं है। एक्सट्रैक्ट मींस क्या होता है? ओके ओके, एक्सट्रैक्ट मतलब मैं बता रहा हूं, डिटेल अराइव जो हमें यहां पे लिखा हुआ था ना, एक्सट्रैक्ट ऑफ कैशबुक, मतलब आप जो कैशबुक मेंटेन करते हो उससे जो आपको डिटेल मिलता है ना, जो डेटा मिलता है, उसको हम लोग एक्सट्रैक्ट बोलते हैं, उसको हम लोग एक्सट्रैक्ट बोलते हैं। जो हमें रिकॉर्ड्स मिलता है बुक कीपिंग का, उसको एक्सट्रैक्ट बोलते हैं, ठीक है, ओके। अब चलो भाई, टाइप ऑफ प्रॉब्लम क्या होगा। हमारा क्वेश्चन जो शुरू होगा ना, पहला नंबर टाइप का, preparation of the bank reconciliation statement from the given cashbook balance and passbook balance. इसमें चार तरीके से क्वेश्चन शुरू होगा। Debit balance as per cashbook question शुरू होगा, debit balance as per cashbook. फिर दूसरा टाइप से जो क्वेश्चन शुरू होगा, दूसरा टाइप का जो प्रॉब्लम होगा वो होगा आपका credit balance as per cashbook. तीसरा टाइप का जो प्रॉब्लम होगा वह होगा debit balance as per passbook. और चौथे टाइप का जो प्रॉब्लम होगा वह debit, sorry credit balance as per passbook. मतलब एक बार कैशबुक का डेबिट बैलेंस से शुरू होगा, एक बार कैशबुक के क्रेडिट बैलेंस से शुरू होगा, एक बार पासबुक के डेबिट बैलेंस से शुरू होगा और एक बार पासबुक के क्रेडिट बैलेंस से क्वेश्चन शुरू होगा। क्लियर है मेरी बात? अच्छा मेरे बच्चों, दूसरी बात, पासबुक में डेबिट होने का मतलब मनी बढ़ना होता है। पासबुक में डेबिटेड होने, sorry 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 sorry, cash book में डेबिटेड होने का मतलब मनी बढ़ना होता है। कैश बुक में डेबिटेड होने का मनी क्या होता है? मतलब बढ़ना। मतलब debit balance as per cash book को हम लोग फेवरेबल बैलेंस बोलते हैं। क्या बोलते हैं? Debit balance as per cash book को हम लोग फेवरेबल बैलेंस भी बोलते हैं। फेवरेबल बढ़ेगा मतलब फेवरेबल, पॉजिटिव होगा तो फेवरेबल, निगेटिव होगा तो अनफेवरेबल। फिर अगर मैं बोलूं आपको कि कैश बुक में मनी कम होना फेवरेबल की अनफेवरेबल? कैश बुक में money credit balance as per cash book, unfavourable की फेवरेबल? अनफेवरेबल। पासबुक में मनी क्रेडिटेड होना, पासबुक में मनी क्रेडिटेड होना फेवरेबल की अनफेवरेबल? फेवरेबल। समझ में आ रहा है मेरी बात ना? तो देखिए यहां पर क्या लिखा है, when given balance as per cash book is given, मतलब favourable balance as per cash book और unfavourable balance as per cash book. Overdraft balance को अनफेवरेबल बैलेंस भी हम लोग बोलते हैं। क्या बोलते हैं? अनफेवरेबल, अनफेवरेबल बैलेंस बी, अच्छा बैलेंस का स्पेलिंग ही गलत लिख दिया। Unfavourable balance as per as per cash book, मतलब कैश बुक का दो हमें बैलेंस से शुरू होगा। डेबिट बैलेंस, इसको हम लोग बोलते हैं फेवरेबल को debit balance as per cash book, debit balance as per cash book favourable balance. Overdraft balance को unfavourable balance as per cash book बोलते हैं और इसको हम लोग credit balance as per cash book भी बोलते हैं, credit balance as per cash book भी हम लोग बोलते हैं, ठीक है ना। Debit balance as per cash book और favourable balance as per cash book, ये एक हो गया। Credit balance as per cash book, overdraft balance as per cash book, या फिर हम लोग unfavourable balance as per cash book, ये तीनों का नाम एक ही है, ये तीनों का मतलब एक ही होता है, ठीक है। फिर देखो यहां पर when balance as per passbook, favourable balance as per passbook मतलब credit balance as per passbook, credit balance as per passbook को हम लोग favourable balance as per passbook बोलते हैं। और ओवरड्राफ्ट बैलेंस का मतलब क्या होता है आपका? Debit balance as per passbook, as per passbook, या फिर हम लोग इसको ये भी बोल सकते हैं अनफेवरेबल बैलेंस एज पर पासबुक।
क्लियर है? इतना सारा चीजें है आपका। अभी किसी बच्चे को कोई सवाल है तो मेरे से पूछ लो, क्योंकि अभी मैं यहां से शुरू करने जा रहा हूं। Debit balance as per cash book से मैं स्टार्ट करूंगा। डेबिट बैलेंस मतलब favourable balance as per cash book से मैं स्टार्ट करने जा रहा हूं, मतलब इसका मैं फॉर्मेट आपको समझाऊंगा। तो अगर अभी किसी बच्चे को कोई भी डाउट है यहां तक तो मेरे से सवाल पूछ सकते हो, ठीक है भाई। कोई भी क्वेश्चन आपके मन में अगर आ रहा है तो आप यहां से पूछ सकते हो मेरे से, ठीक है। चलिए मैं आपके आगे आपको बताना स्टार्ट करता हूं। स्टार्टिंग बैलेंस, यहां पे क्या लिखा हुआ है देखो, when starting balance as per cash book. Starting balance as per cash book में debit balance as per cash book भी रह सकता है और credit balance as per cash book भी रह सकता है क्वेश्चन में। ये तो क्वेश्चन पढ़ने के बाद ही पता चलेगा और मैं क्वेश्चन भी आपको कराने वाला हूं। Debit balance as per cash book भी रह सकता है, credit balance as per cash book भी रह सकता है। Debit balance as per cash book का मतलब favourable balance as per cash book, positive balance as per cash book होता है। और credit balance as per cash book का मतलब क्या होता है? Overdraft as per cash book, negative balance as per cash book, unfavourable balance as per cash book. सारा समझ में आ रही मेरी बात? जब ऐसा होगा तो हम कैसे सम की शुरुआत करेंगे, उसके लिए हमारे पास क्या फॉर्मेट होगा? देखो उसके लिए हमारे पास क्या फॉर्मेट होगा, ये रहा प्रोफॉर्मा, मतलब होता है format of bank reconciliation statement. हम लोग इसमें कौन कौन सा कॉलम बनाते हैं, आपके स्कूलों में भी ये सिखाया गया होगा। इसके हर क्वेश्चन के दो मेथड होते हैं, ठीक है, हर क्वेश्चन के ही दो मेथड होते हैं। आप लोग भी कोई मेथड सिखा ही होगा पहले के क्लासेस में, हो सकता है, लेकिन मैं आपको एकदम मास्टर मेथड सिखा रहा हूं जिसमें आपका कभी भी गलती होने की चांसेस नहीं आएगी, कभी भी, मतलब आप थोड़ा भी एक ट्रांजेक्शन में नहीं कंफ्यूजन में जाओगे। ये जो मेथड है मैं आपको बताने जा रहा हूं, ठीक है। हमारा अगर मान लीजिए बैलेंस एज पर कैशबुक से, अभी हम लोग बैलेंस एज पर पासबुक से स्टार्टिंग पॉइंट कर रहे हैं कि बैलेंस एज पर कैशबुक हम स्टार्टिंग पॉइंट करने जा रहे हैं, जल्दी बोलो, बैलेंस एज पर कैशबुक हम स्टार्टिंग पॉइंट करने जा रहे हैं कि balance as per passbook starting point करने जा रहे हैं? कैशबुक करने जा रहे हैं, वह चाहे डेबिट भी हो सकता है या फिर क्रेडिट भी हो सकता है। Very good my dear students, very good. अगर डेबिट बैलेंस रहेगा मतलब पॉजिटिव बैलेंस रहेगा, पॉजिटिव बैलेंस रहेगा तो उसको हम लोग प्लस आइटम वाले कॉलम में लिखेंगे। हमारा कॉलम क्या बनेगा? Particulars plus item माइनस आइटम रुपीज, ठीक है, दोनों में रुपीज लिखना है, मतलब rupees plus item, rupees minus item. Debit balance as per cash book को हम लोग favourable balance as per cash book बोलते हैं, हम लोग positive balance as per cash book बोलते हैं, तो उसको हम लोग प्लस कॉलम में लिखेंगे। अगर क्वेश्चन की शुरुआत में आपको दिया रहेगा overdraft as per cash book, यानी negative balance as per cash book, यानी कि unfavourable balance as per cash book, तो उसको हम लोग माइनस कॉलम में लिखेंगे। वो तो सम पढ़ेंगे, सम पढ़ते ही हमें पता चल जाएगा। जैसा कि अभी एक क्वेश्चन भी मैं आपको कराने वाला हूं, आप कॉपी भी तैयार रखेंगे। ये सारा फॉर्मेट ना जब छोटे बच्चे पढ़ाई कर रहे होते हैं इलेवन में, उनको मैं लिखाता था ऐसे, लिखो एकदम मेरे साथ साथ लिखो, याद हो जाएगा। लेकिन अभी एकदम रेडीमेड आपके सामने लिखा हुआ है, आपको खाली अच्छे से इसको दिमाग में सेट करते जाना है, ठीक है, सेट करते जाना है। अब हमें क्या ऐड करना है और क्या लेस करना है, ये सर हम लोगों को इतना याद करना होगा क्या कि कब ऐड करेंगे कब लेस करेंगे, इतना सारा सर कैसे याद होगा, ये इतना बड़ा कैसे याद होगा सर? कुछ याद नहीं करना है। इसका मतलब सर पढ़ना ही नहीं है, बिल्कुल पढ़ना है लेकिन याद नहीं करना है। मैं अभी याद करा रहा हूं, अभी यहां बैठे बैठे, ठीक है, बस स्टार्ट कर रहा हूं, आपको याद हो जाएगा। बस आप मेरे साथ जुड़े रहो और कंसंट्रेशन अभी यहां से पूरा अपना जी जान लगा दो, याद अभी का अभी हो जाएगा आपको, ठीक है। हम लोगों को अभी हम लोग का स्टार्टिंग पॉइंट क्या है, कैशबुक की पासबुक? कैशबुक है, बस ये दिमाग में रखो। स्टार्टिंग पॉइंट क्या है, सब लोग एग्रीड हो? एग्रीड हो, मतलब आपको कैशबुक के हिसाब से सोचना शुरू करना है। और कैशबुक किसके पास रहता है, बैंक मेंटेन करता है कि हम मेंटेन करते हैं? हम मेंटेन करते हैं। रहता भी हमारे पास है, उसमें लिखते भी हम ही हैं, और पासबुक रहता हमारे पास है लेकिन लिखता उसमें कौन है, बैंक वाला। तो हम कैशबुक के हिसाब से सोचने जा रहे हैं, जो खाता, जो डायरी, जो कॉपी हमारे पास रहता है उसके हिसाब से हम सोचने जा रहे हैं। क्लियर? ये बात में कोई संदेह नहीं है, सबका बात क्लियर है। दूसरा बात, अब देखो यहां पर क्या हुआ, हमने ये, ये जो ब्लैक बोल्ड लिखा है ना उसको भूल जाओ, ये खाली एड और लेस पे ध्यान दो आप, ठीक है ना। ये सब काला काला क्या लिखा है उसके ऊपर ध्यान नहीं देना आपको, ठीक है। अब मेरी बातों को सुनते चलो और एकदम मास्टर तरीके से सीखते चलो। भाई जो भी बच्चों का लाइव क्लास में डिस्टर्बेंस आएगा ना, प्लीज एक बार बैक चले जाना, फिर एंट्री करना, क्लास में आप आ जाओगे फिर से हमारे साथ। चलिए देखिए क्या बोला है, चेक इशूड, पहला पॉइंट क्या लिखा है, cheque issued but not yet presented for payment. Cheque issued यही है ना, चेक इशूड मतलब हमने किसी को चेक काट के दिया, मैंने किसी को चेक काट के दिया। हम जिसको चेक देते हैं वहां मेरा कौन होता है, क्रेडिटर। एकदम पार्टिसिपेट करो मेरे साथ तुम लोग, जोर जोर से बोलो एकदम। हम जिसको चेक देते हैं वहां मेरा कौन होता है, क्रेडिटर। जो हमसे पेमेंट पाता हुआ क्रेडिटर होता है, उसी को हम चेक देते हैं। हमने उसको चेक दिया, जैसे ही हमने चेक दिया हमें क्या हुआ, दुख हुआ। और दुख होने के बाद हमने क्या किया, अपने कैश बुक में हमने माइनस लिख दिया था। कैश जब हम उसको चेक दिए होंगे तो अपने कैश बुक में हम डेबिट किए होंगे कि क्रेडिट किए होंगे? क्रेडिट किए होंगे। हम अपने कैश बुक के पॉइंट ऑफ व्यू से आपको सोचना है मेरे प्यारे बच्चों, आपके पास कैश बुक है और starting balance as per cash book से हम पढ़ाई शुरुआत की है, favourable balance as per cash book या unfavourable balance as per cash book. मतलब हमारा हेडिंग यहाँ पे क्या लिखा हुआ था, when starting balance is as per cash book. हम कैश बुक के हिसाब से ही सब कुछ अभी सोचेंगे, पासबुक के बारे में अभी भूल जाओ, दूसरे क्लास में मिलेंगे उसके साथ, ठीक है, आज के क्लास में बिल्कुल नहीं। तो मेरे बच्चों, हमने जैसे उस इंसान को चेक दिया यानी क्रेडिटर को चेक दिया, हमने उसको क्या कर दिया था, अपने कैश बुक में हमने क्रेडिट कर दिया यानी माइनस कर दिया था। हमने दिसंबर के 20 तारीख को दिया और हमने माइनस कर दिया 20 तारीख को। बहुत दुख हुआ मेरे को, आज मेरा चेक मेरे हाथ से गया है और मेरे अकाउंट से पैसा कटेगा, ठीक है। लेकिन वो इंसान जिस क्रेडिटर को हमने चेक दिया था वो बैंक में लेकर गया ही नहीं, पूरे दिसंबर के महीने में उसने बैंक में नहीं प्रेजेंट किया उसको और लेके अपने घर में लेके चला गया। और हम चिंता में डूबे हुए, मेरे अकाउंट से पैसा कट गया होगा, मेरे अकाउंट से पैसा कट गया होगा, ठीक है। और मेरा पासबुक में बैलेंस एक रुपया भी इधर उधर हुआ था नहीं, जितना पैसा हमारे अकाउंट में था उतना का उतना पड़ा हुआ था। समझ में आ रहा है ना? अब बोलोगे सर मैसेज नहीं आया होगा क्या आपका पैसा? मैसेज वाला दुनिया को भूल जाओ थोड़ी देर के लिए, ठीक है ना। मैसेज वाला, डिजिटल वाला, ऐप वाला, गूगल वाला, वो सब मैसेज दुनिया को भूल के बात करो, ठीक है। अच्छा सुनो, तो चेक कटा मेरा, चेक मेरा, आ, मैंने चेक तो दे दिया था लेकिन मेरा बैलेंस पासबुक में से नहीं कटा था। अब मैं पासबुक को 31 तारीख आया, 31 दिसंबर, मैं लेके पासबुक घर से निकला, एकदम सोचा कि जा रहे हैं, मेरा पैसा तो कट ही गया होगा, अपडेट करा के लेकर आते हैं। अपडेट करा कर लेकर आया और मैं रात को बैठा, 31 दिसंबर की रात मैं बैठा, पासबुक लेकर के और कैशबुक से मिलाना शुरू किया। कैशबुक में मेरा 10,000 रुपया का जो हमने चेक काट के दिया था वो माइनस हमने किया था, लेकिन पासबुक में वो माइनस हुआ था क्या? नहीं। तो हम, हम पासबुक में माइनस कर देंगे? नहीं, पासबुक में हम कुछ कर ही नहीं सकते हैं। पासबुक कौन मेंटेन करता है? बैंक। हम पासबुक को फॉलो करेंगे। क्या करेंगे? फॉलो करेंगे। एक बार फॉलो करेंगे कि हमेशा फॉलो करेंगे? मेरा एक इस चैप्टर में ना एक गुरु मंत्र आपको मैं बोलने जा रहा हूं, अगर आपने ये वर्ड याद कर लिया तो ये चैप्टर का एक सम आपसे गलती नहीं होगा। Always follow passbook, always follow passbook में अगर गलती भी क्या रहेगा तो हम भी गलती करेंगे, समझ में आ रहा है ना? पासबुक में अगर गलती से भी कोई पैसा कट गया रहेगा तो हम भी कैशबुक में उसको माइनस कर देंगे। अब बताओ, हमने कैशबुक में माइनस कर दिया था लेकिन पासबुक में माइनस हुआ था क्या? जैसे मेरा पहले से मान लो 90,000 रुपया पड़ा हुआ था बैंक में, 10,000 रुपया, और कैशबुक में भी हमारा पहले 90,000 ही था, लेकिन हमने चेक काटने के बाद हमने उसको 10,000 माइनस करके अभी एक सेकंड।
वो दस हजार का चेक काटने के बाद हमने अपने इधर अस्सी हजार रुपया लिख लिया था, लेकिन मेरा यहाँ पे पैसा कटा था क्या पासबुक में? नहीं, क्योंकि मेरा जिसको हमने चेक दिया था वह चेक को डिपॉजिट ही नहीं किया था, अभी जमा ही नहीं किया था बैंक में। तो फिर से हम क्या करेंगे, कैश बुक में दस हजार रुपया इंक्रीज कर देंगे। तो क्या बात क्या आया घूम फिर के कि चेक इशूड, जो चेक दिया but not presented for payment, मतलब जो हमने चेक इशू किया अगर वह हम लोगों का प्रेजेंट नहीं हुआ है तो उसको हमें क्या करना है, क्या करना है, प्लस, क्योंकि हम उसको पहले माइनस कर चुके थे और बाद में हम उसको क्या करेंगे, ऐड करेंगे, क्योंकि हमारा जिस पार्टी को हमने वो चेक दिया था उसने तो हमारा पैसा अभी बैंक से कटवाया ही नहीं, तो कटवाया नहीं तो फिर से हमें पासबुक को फॉलो करना है। पासबुक मेरा बढ़ा हुआ है, कैशबुक में हमने माइनस कर दिया था, तो फिर से हम कैशबुक में उसको क्या करेंगे, ऐड कर देंगे और दोनों बराबर हो जाएगा, रिकंसाइल कर जाएगा। कैशबुक में हम बदलाव कर सकते हैं, पासबुक में हम नहीं बदल सकते, हम लोग तो बल्कि पासबुक को हमेशा फॉलो करेंगे। क्लियर बात, पहली बात। दूसरी बात मेरे बच्चों, यहां तक सभी लोगों को क्लियर है? हमारे सारे बच्चों को ये पॉइंट तक पूरा क्लियर है ना, तभी मैं आगे बढ़ पाऊंगा, आपको बताना होगा ये बात। सभी लोगों को यहां तक क्लियर है क्या? एक बार सभी लोग मैसेज कर डालो मेरे को। ओके ओके ओके, सभी लोगों को क्लियर है, बहुत अच्छी बात है। और भी जो लोग हैं मैसेज कर दो भाई, और भी जो लोग हैं मैसेज कर दो। नेक्स्ट पॉइंट, नेक्स्ट पॉइंट मेरे बच्चों, अगला पॉइंट है सर, दिक्कत है, दिक्कत है, बोलो क्या दिक्कत है? अगर कुछ डाउट है, अभी तक प्रॉब्लम है इसमें तो बोलो क्या है, टाइप करो या फिर रिकॉर्ड करके भेजो, मैं सुन लूंगा। चलो तुम टाइप करो, मैं बताता हूं, मैं आगे बढ़ रहा हूं। फिर बी नंबर पॉइंट पे आ जाओ। बी नंबर, ये एड में क्यों लिखा हुआ है? बी नंबर पॉइंट क्या बोला आपको? Interest and dividend received by bank. Bank ने कहीं से मेरा डिबेंचर खरीदा हुआ था, डिबेंचर, शेयर्स और डिबेंचर सुने हो कभी वर्ड? जब हम किसी कंपनी का शेयर खरीदते हैं वैसे ही कंपनी का डिबेंचर भी खरीदा जाता है। डिबेंचर खरीदते हैं तो हमें इंटरेस्ट मिलता है, शेयर खरीदते हैं तो हमें डिविडेंड मिलता है। ठीक है भाई, तो हमें इंटरेस्ट और डिविडेंड कहीं से रिसीव हुआ था और पासबुक में वह बढ़ गया था, लेकिन कैश बुक में हमने नहीं बढ़ाया था। जब हमें पासबुक को कैश बुक से मैच करेंगे और पासबुक में बढ़ गया तो हम भी कैश बुक में उसको क्या करेंगे, प्लस कर देंगे, तो ये प्लस में जाएगा।
Direct deposit made by the parties, मेरा कोई कस्टमर, मेरा कोई कस्टमर मेरे अकाउंट में डायरेक्टली पैसा जमा कर दिया, हमें पता नहीं था। जब हम पासबुक लेके थर्टी फर्स्ट दिसंबर की रात बैठेंगे और देखेंगे कि पासबुक में पैसा बढ़ गया है तो हम भी कैशबुक में क्या कर देंगे, प्लस। गलती से भी अगर मान लो कस्टमर वो नहीं है, गलती से भी किसी ने दूसरे ने अकाउंट में हमारे पैसा जमा करा दिया और मेरे पासबुक में पैसा बढ़ गया, फिर भी हम कैशबुक में भी उसको बढ़ाएंगे, क्योंकि ऑलवेज फॉलो पासबुक। पासबुक में जैसे बात, जैसा ट्रांजैक्शन पासबुक में रहेगा वैसे ही कैशबुक को मेंटेन करेंगे, क्योंकि कैशबुक को हम आगे पीछे कटवट कर सकते हैं, लेकिन पासबुक में हम कुछ नहीं कर सकते। अच्छा, next point, credit given by bank on account of interest, मतलब बैंक ने हमें कुछ ब्याज दिया, इस बार डिबेंचर का इंटरेस्ट हमें नहीं मिल रहा है, बैंक में हमारा जो बैलेंस है उसकी वजह से बैंक ने हमारे अकाउंट में इंटरेस्ट डिपॉजिट कर दिया, यानी इंटरेस्ट बढ़ा दिया, इंटरेस्ट का मनी देकर के हमारा अकाउंट बढ़ा दिया, तो हम भी क्या करेंगे, अपने कैश बुक में उसको प्लस कर देंगे, है ना। फिर cheque deposited but not recorded in cash book, देखो ध्यान से, चेक डिपॉजिटेड यानी हमें किसी डेटर से चेक मिला था, डिपॉजिट करने का मतलब होता है जमा करना, डिपॉजिट करने का मतलब क्या होता है, जमा करना, पेड करने का मतलब डिपॉजिट करना। हमें किसी कस्टमर से चेक मिला था और उस चेक को जैसे चेक मिला कस्टमर से हम बहुत खुश हुए, क्या हुए, खुश होकर के चेक ले जाकर बैंक में जमा कर दिए और कैश बुक में लाके लिखना ही भूल गए थे। 24 दिसंबर को हमें अपने किसी कस्टमर से चेक मिला था, जैसे चेक दिया मैं भागे भागे कहां चला गया, जाके क्या किया, डिपॉजिट, और इतना खुश था कि आके कैश बुक में उसको लिखना भूल गया मैं, और वो बैंक उसके अकाउंट से पैसा कट के मेरे कस्टमर के अकाउंट से पैसा कट के मेरे अकाउंट में बैलेंस भी आ गया था। 24 को जो मैंने डिपॉजिट किया था 31 दिसंबर तक तो आ ही जाएगा, आ गया था, लेकिन मैंने कैश बुक में वो मनी बढ़ाया ही नहीं था। तो अभी हमारा जब पासबुक में मनी बढ़ गया तो कैश बुक में भी हम उसको क्या करेंगे, प्लस करेंगे, क्योंकि हम कैश बुक में रिकॉर्ड करना भूल गए थे। So this is the right time on 31 December we will increase the balance of the cash book also. Clear. फिर डिविडेंड कलेक्टेड बाय बैंक, हमें किसी कंपनी से डिविडेंड मिला और बैंक ने उसको कलेक्ट किया, बैंक में बैलेंस बढ़ा, हम लोग कैश बुक में भी उस बैलेंस को क्या करेंगे, बढ़ा देंगे। Wrong credit given by the bank, देखो सोहन और मोहन दो लोग अकाउंट ओपन किए, दोनों का अकाउंट नंबर भी एक ही है, लास्ट में खाली 4 और 5 का डिफरेंस है, इसके अकाउंट में 5 है लास्ट में, इसके अकाउंट में 4 है, बाकी सब ठीक है, एक ही जैसा है। गलती से मोहन के अकाउंट में जो पैसा जाना था वह गलती से सोहन के अकाउंट में बैंक ने क्रेडिट कर दिया। बैंक ने गलती से हमारे अकाउंट में, मेरे अकाउंट में बैंक ने गलती से क्या किया था, क्रेडिट कर दिया था।
तो हम जब पासबुक अपडेट करके लाएंगे बैंक से और कैश बुक में अब गलती से पैसा आया तो हमको क्या पता कि कब मेरे अकाउंट में गलती से पैसा आ गया। कैश बुक में तो हम लिखे नहीं है, पासबुक में मनी मेरा बढ़ा हुआ है, हम भी कैश बुक में बढ़ा देंगे, बिकॉज हमें क्या करना है, ऑलवेज फॉलो पासबुक। और पासबुक में अगर गलती से भी क्रेडिटेड होकर के मनी बढ़ा है तो कैश बुक में भी हम लोग उसको प्लस करके और दोनों को रिकंसाइल करेंगे, यानी मैच करेंगे, दोनों को बराबर करेंगे। क्लियर है? अच्छा भाई, बिल्स कलेक्टेड, अच्छा बिल्स कलेक्टेड बाय बैंक, आइए ई नंबर पॉइंट मैं भूल गया हूं, बहुत अच्छी बात, बहुत अच्छी बात बताने के लिए। बिल्स कलेक्टेड बाय बैंक, ये मैं एग्जांपल बताया था बिल्स वाला, बिल्स कलेक्टेड कैसे होता है। मेरे पास हजारों बिल है, मैंने बैंक को बुला करके सारे बिल्स दे दिए थे और बोले थे कि जिस जिस ड्यू डेट पे बिल का ड्यू डेट आएगा तो मेरे कस्टमर लोगों से वो पैसा कलेक्ट करते रहना। तो बिल्स का मनी बैंक कलेक्ट करके हमारे अकाउंट में क्रेडिटेड करता जाएगा। हमें तो जानकारी नहीं है कि किस डेट पे कितना बिल का अमाउंट हमारे अकाउंट में क्रेडिट हो रहा है, हमारे अकाउंट में बढ़ रहा है। तो जैसे जैसे हमारे बिल्स का मनी कलेक्टेड होगा हम अपने अकाउंट में भी उसको क्या करेंगे, प्लस कर देंगे। ये रहा प्लस कब कब होगा ये सिचुएशन। सम्स पे आएंगे तो पढ़ते ही हमें पता चल जाएगा कि कौन प्लस में जाएगा कौन माइनस में जाएगा। माइनस वाले में चले आओ भाई, माइनस वाले में, ठीक है, माइनस वाले पॉइंट पे आ जाओ आप लोग। मेरे बच्चों आपको क्लियर हो रहा है ना? आगे पॉइंट पे आ जाओ। चेक पेड, पेड मतलब क्या होता है? पेड मतलब होता है डिपॉजिटेड। पेड मतलब क्या होता है? डिपॉजिटेड। हमने चेक बैंक में जमा किया, हम्म, मतलब हमें अपने किसी कस्टमर से एक हजार रुपए का चेक मिला था, हम बैंक में ले जाके जमा कर दिए 26 दिसंबर को। जैसे ही हमने चेक पेड किया हमें बहुत खुशी हुई, चेक किसी कस्टमर से मिलेगा, हम बैंक में जमा करेंगे तो खुशी होंगे ना कि आज मेरे अकाउंट में पैसा बढ़ेगा, समझ में आ रहा है ना। और कैश बुक में भी आकर के हम उसको, कैश बुक में हम क्या करेंगे, डेबिट के क्रेडिट, डेबिट करेंगे। कैश बुक में आके हमने डेबिट साइड में प्लस एक हजार लिख दिया, लेकिन बैंक के पास ईयर एंडिंग था, मतलब दिसंबर ईयर एंडिंग था, बहुत काम था या छुट्टियां पड़ गई थी बैंक की 26 तारीख के बाद। बैंक हमारा जो चेक था ना अपने पास बस अपने ड्रॉयर में रख दिया, उसको ट्रांजैक्शन में डाला ही नहीं कि मेरे कस्टमर के अकाउंट से पैसा कटता और मेरे अकाउंट में पैसा बढ़ता। हम तो खुश थे लेकिन बढ़ा नहीं, ठीक है। थर्टी फर्स्ट दिसंबर को जब बैंक खुला, हम बैंक में अपना पासबुक लेकर के गए, अपडेट किए, अपडेट करके आए, देख रहे हैं कि इधर हमने प्लस वन थाउजेंड किया है लेकिन प्लस वन थाउजेंड का कोई ट्रांजेक्शन ही नहीं हुआ है महीने भर में, चेक कोई डिपॉजिट ही नहीं, नहीं हुआ है प्लस वन थाउजेंड का। तब हम क्या करेंगे, बैंक में मेरा माइनस हो, माइनस है ना अभी भी, हमने इधर बढ़ा दिया था लेकिन बैंक में बढ़ा था क्या, तो बैंक से मैच करने के लिए फिर से हम इधर से क्या करेंगे, माइनस वन थाउजेंड करेंगे तभी बैंक से मैच करेगा। जो हमने बढ़ाया था, जितना अमाउंट से कैश बुक में डेबिटेड किया था, उतना ही हम अमाउंट फिर से माइनस कर देंगे, तब जाके हमारा पासबुक से कैश बुक मैच कर पाएगा। क्लियर है? दूसरी बात, फिर direct payment made by the bank, bank ने डायरेक्टली किसी दूसरे को हमारे बिहाफ पे पेमेंट कर दिया था। जैसे मान लो मेरे क्रेडिट कार्ड का पेमेंट कर दिया, मेरा एलआईसी का प्रीमियम जमा कर दिया, मेरे अकाउंट से पैसा कट गया था, हम भी अपने कैश बुक में क्या कर देंगे, माइनस कर देंगे। बात समझ में आ रही है आप लोगों को? फिर debit made by the bank on account of interest, bank ने इंटरेस्ट का पैसा काट लिया था, बैंक का सर्विस चार्ज काट लिया था, तो बैंक से हमारा मनी कम हो गया था, हम भी कैश बुक में माइनस कर देंगे आकर के, है ना। फिर डिसऑनर, मेरे बच्चों एक मैं बात बोलूं आपको, आप ना एक गुरु मंत्र याद रखो, ये ना डिसऑनर अभी जब तक बिल्स आप अच्छे से नहीं पढ़ोगे, यानी bills of exchange chapter, dishonour word समझाना हंड्रेड परसेंट आपको मुश्किल होगा। इसीलिए आप एक इलीगल रास्ते को फॉलो करो, मतलब just for understanding the topic, ये इलीगल मतलब याद रखने के लिए मैं बोल रहा हूं, याद रखने का तरीका। जब भी आपको आप debit balance as per cash book का सम बनाओ या credit balance as per cash book, मतलब starting point, if the starting point in the question is debit balance as per cash book या credit balance as per cash book. मैं पासबुक की अभी बात ही नहीं कर रहा हूं क्योंकि मैं कसम खाया हूं कि पासबुक के बारे में आज कुछ नहीं पढ़ाऊंगा। मतलब starting balance as per debit, debit balance as per passbook और क्रेडिट बैलेंस एज पर पासबुक आज मैं नहीं पढ़ाऊंगा क्योंकि आज वो आ ही नहीं सकता, ठीक है। तो मेरे बच्चों अगर starting point, if the starting point in the question is the debit balance as per cash book और credit balance as per cash book, तब डिसऑनर वर्ड आपके नजरों में कहीं दिख जाएगा ना, समझ में बड़े बड़े फेंके रहेंगे ट्रांजैक्शंस, मतलब बहुत इंग्लिश में लिखा रहेगा, बहुत कुछ लिखा रहेगा, आपको कहीं नहीं देखना है, आपको कौन सा वर्ड पे देखना है, अर्जुन की तरह चिड़िया के आंख में देखना आपको डिसऑनर वर्ड को साली देखना है। अर्जुन का नाम सुना है तुम लोग ना, वो महाभारत वाला अर्जुन, हाँ। तो खाली डिसऑनर वर्ड आप देखना, उसको माइनस में डाल देना। कहां पे डाल देना, मतलब बस ये आगे क्या discounted with the bank, cheque deposited, ये सब पढ़ना ही नहीं आपको, समझ में आ रहा है ना। बस आप डिसऑनर वर्ड देखना और debit balance as per cash book या credit balance as per cash book is the starting point of the questions, then just minus में उसको डाल देना है, मतलब लेस वाले आइटम में उसको लिख देना है। क्लियर बात है ना। और जब मैं BRS ये बिल्स ऑफ एक्सचेंज चैप्टर पढ़ा लूंगा ना, तो मैं जरूर से आपको प्रॉमिस कर रहा हूं, मैं आकर के इसको इसका कारण समझाऊंगा, ठीक है। लेकिन अभी मतलब जो बच्चे बिल्स के बारे में एकदम भी कभी नहीं पढ़े हैं ना, उनके लिए बहुत मतलब मुश्किल हो जाएगा, मतलब कनेक्ट नहीं कर पाएंगे चीजों को, इसलिए मैं ये रास्ता अपना रहा हूं, ठीक है। अच्छा, उसके बाद देखिए, उसके बाद देखिए आप लोग अरे भाई ये खराब रास्ता नहीं है, पहले इसी को पढ़ के बहुत सारा बच्चा लोग पास कर चुका है लोग। <laughs> आपको तो एग्जाम में सही करना है ना, कंसेप्ट तो मैं सिखा ही दूंगा बिल्स ऑफ एक्सचेंज के बाद, लेकिन आप एग्जाम में भी प्रेशर में रहोगे, डिसऑनर वर्ड देखा माइनस में लिख के निकल दिया। और एक बात बता दें क्या, यहीं पे लगे हाथ, और एक बात बता दें, अगर मान लो starting balance as per debit balance as per passbook या credit balance as per passbook रहेगा, ठीक है, मतलब तो डिजॉनर वर्ड को खाली प्लस में फेंकना है, ठीक है, उल्टा कर देना है, क्लियर ना, कहीं दिमाग नहीं लगाना है उसके बाद आपको। अच्छा, उसके बाद देखो F number point, F number, कल CA foundation का मैथ्स का पेपर था, मतलब पेपर बहुत आसान आया था, बहुत आसान पेपर आया था। मेरा बच्चा लोग एग्जाम्स देके निकला, बोला सर आराम से हम लोग मतलब इसमें 70 प्लस स्कोर कर सकते हैं, इतना आसान पेपर आया था कि नेगेटिव मार्किंग ले देके 70 प्लस आ सकता है। तो पेपर आपका तो हमेशा आसान होता है, बस आप अच्छे से पढ़ के जाओ। मतलब आपको नहीं लगेगा कि आप सीए का एग्जाम दे रहे हो, CMA का एग्जाम दे रहे हो, जो ये बात दिमाग में रहता है ना, CMA का एग्जाम दे रहे हैं, सीए का एग्जाम, वो सब कुछ नहीं, मतलब आपको 9-10 का एग्जाम महसूस होगा। बस करते कि आपको अच्छे से पढ़ के जाना है, और अच्छे से पढ़ने के लिए वो प्रेशर लेके भी नहीं पढ़ना है कि 12 घंटे, 18 घंटे, 20 घंटे की पढ़ाई आप कर रहे हो। आपको कंसिस्टेंट बेसिस पे डेली 6 घंटा पढ़ाई कर लेगा ना तो बहुत है, कंसिस्टेंसी के बेसिस पे, मतलब डेली बाय डेली, ठीक है, काफी ज्यादा है फाउंडेशन के लिए। इंटरमीडिएट की बात कुछ अलग होती है, वो उस समय बात किया जाएगा। अभी देखो यहां पर क्या है भाई, next point, cheque received and recorded in cash book but not yet sent to bank. देखो ये भी एक घटना है, चेक रिसीव्ड आया छगन, ये मेरा डेटर है छगन, ठीक है, छगन मेरा कौन है, डेटर। ये आया मेरे पास चेक लेके, 50,000 रुपए का मेरे को चेक दिया, क्या खुश कौन, मैं, मतलब मैं, मतलब तुम सब लोग, तुम सब लोग मैं हैं अभी के लिए, हाँ तुम सब लोग मैं हैं अभी के लिए। तो छगन आया, चेक दिया, और मैं उसको कैश बुक में संग संग, कैश बुक लेके अभी मैं बैठ के कुछ हिसाब देख ही रहा था तब तक मेरे को चेक दिया, मैं कैश बुक में संग संग उसको डेबिट में डाल दिया, यानी प्लस कर दिया, और उसी कैश बुक के डायरी में मैंने चेक रखा, और उसके बाद मैं चला गया नहाने, उसके बाद मैं घर से बाहर भूल गया और चेक डालना ही भूल गया मैंने बैंक में। मेरी बात समझ में आ रहा है ना? मतलब हमें चेक मिला, हमने कैश बुक में बैलेंस बढ़ा दिया, लेकिन चेक को कभी बैंक में हमने लेके गया ही नहीं। तो क्या मेरा अकाउंट में पैसा बढ़ेगा? छगन के अकाउंट से कट के मेरे अकाउंट में पैसा आएगा? नहीं, क्योंकि चेक में, चेक को बैंक तक पहुंचाया ही नहीं गया है।
तो मेरा कैश बुक में बैलेंस तो बढ़ गया था। फिर हम पासबुक अपडेट करा कर लाए और देखे अरे छगन वाला पैसा तो बढ़ा नहीं। फिर कैश बुक खोला तो चेक तो उधर पड़ा हुआ था। तो हम कैश बुक में क्या करेंगे, माइनस करेंगे। कैश बुक में फिर इसको माइनस किया जाएगा, क्योंकि कैश बुक में सिर्फ हमने बढ़ाया था, बैंक में तो बढ़ा ही नहीं, बैंक वाला तो बढ़ाया ही नहीं, क्योंकि चेक बैंक तक लेके गया ही नहीं गया था, है ना। क्लियर है बात? अच्छा, चेक इशूड मतलब हमने किसी को चेक काट के दिया, क्रेडिटर को दिया, but omitted to be recorded in the cash book. ये बात देखो क्या है, आया रामू काका, रामू काका आए, हमने उनको चेक काट के दिया because वो हमारे क्रेडिटर है, ठीक है। हमने उनको चेक दिया पांच हजार रुपए का, पांच हजार का चेक दिया, वो चेक लेके गए बैंक में, पैसा चेक अपने, अपने वो अकाउंट में पैसा डाले, चेक डाले, मेरे अकाउंट से पैसा कट गया और उनके अकाउंट में पैसा बढ़ गया, और हम उसको कैश बुक में लिखे ही नहीं है। कैश बुक में हमको संग संग पांच हजार रुपया माइनस कर देना चाहिए था ना, कैश बुक में क्रेडिट कर देना चाहिए था, हमने किया नहीं। तो जब हम अपना पासबुक अपडेट करके चेक करेंगे, अरे रामू काका ने तो पैसा कटा लिया, अरे बाबा, तो हम फिर कैश बुक में क्या करेंगे, उसको माइनस, क्योंकि हम कैश बुक में उसको रिकॉर्ड करना भूल गए थे। चेक दे दिए थे, पैसा कट गया था मेरे अकाउंट से, लेकिन हम कैश बुक में रिकॉर्ड ही नहीं किए थे। तो कैश बुक में जब रिकॉर्ड करेंगे तो माइनस ही होगा ना, क्योंकि हमने चेक दिया तो मेरे ही अकाउंट से पैसा कटेगा। तो बात समझ में आ रही है ना? अच्छा, wrong debit given by the bank in the passbook. गलती से ना दूसरे के अकाउंट से पैसा काटने के बाद बदले, गलती मतलब बैंक का यह मिस्टेक था, बैंक ऐसी कभी-कभी गलतियां कर देती है, ठीक है। गलती से बैंक वाले ने क्या किया था, हमारे अकाउंट से कुछ पैसा काट लिया था, गलत डेबिट कर दिया था। वो लड़ाई झगड़ा करेंगे बैंक में जाके, वो तो बात की बात है, लेकिन बैंक ने जब हमारे अकाउंट से मनी डेबिट कर लिया और हमको कैश बुक से पासबुक को मैच कराना है, तो हम भी कैश बुक में माइनस करके दिखाएंगे, क्योंकि पासबुक में माइनस है तो कैश बुक में माइनस करना है, because हम लोग ऑलवेज फॉलो पासबुक, हम लोग हमेशा किसको फॉलो करेंगे, पासबुक को फॉलो करेंगे। सो, यहां इस फॉर्मेट में कोई दिक्कत नहीं है। अब मेरे प्यारे बच्चों एक सम आपके साथ किया जाएगा आज के क्लास में, इसके बाद क्लास होगा आपका खत्म, ठीक है। ये सम करना बहुत जरूरी है ताकि इस फॉर्मेट को, और फॉर्मेट की तरफ तो मैं पलट के नहीं जाऊंगा अभी, क्योंकि फॉर्मेट आपके दिमाग में डाला हूं, बस उसको मैं आपसे रिकॉग्नाइज करूंगा और ट्रांजेक्शंस को लिखता जाऊंगा। रिकॉग्नाइज आप लोग करेंगे कि हाँ सर आपने ये बोल के समझाया था, ठीक है, बस इतना मेरे को चाहिए, ठीक है मेरे बच्चों। अभी देखो हम लोग शुरुआत करेंगे इसका।
चलो भाई, यहाँ तो क्वेश्चन नंबर वन के बगल में ये लिख भी दिया है, favourable balance as per cash book is given, मतलब starting point debit balance as per cash book से किया है। फेवरेबल बैलेंस का मतलब क्या है? Debit balance as per cash book. लेकिन ये मजे बस इसी स्टडी मटेरियल में आपको मिल रहे हैं, ये आपके एग्जाम्स में ये हेडिंग नहीं दिया हुआ रहेगा, वो पढ़ के समझना होगा, लेकिन मैं पढ़ के भी समझाना आपको सिखा दूंगा। देखिए कैसे, देखिए क्या बोला है, ऑन थर्टी फर्स्ट मार्च 2022, थर्टी फर्स्ट मार्च 2022, ये मार्च महीने की ट्रांजैक्शन है, मार्च महीने का ईयर कौन सा उससे क्या लेना देना, मार्च महीने का ट्रांजैक्शन है, बस आप ये ध्यान रखिए मार्च मंथ का। कॉपी निकाल लीजिए मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, कॉपी के ऊपर हेडिंग दे दीजिए bank reconciliation statement class number one, या इन शॉर्ट आप लिख सकते हो BRS क्लास नंबर वन। जैसे मैं अपने कॉपी में लिखने जा रहा हूं BRS class number one, BRS class number one, clear है? Bank reconciliation statement class number one. कोई दिक्कत? सम करेंगे हम लोग अभी। हम्म, अभी क्वेश्चन पहले पढ़ते हैं ना, क्वेश्चन पढ़ते हैं पहले, फिर फॉर्मेट बनाएंगे, फिर सॉल्व करेंगे। देखो क्या बोला थर्टी फर्स्ट मार्च 2022 को the bank balance as per Himanshu cash book was rupees twenty five, twenty three thousand five hundred debit, cash book 23,500 debit. मतलब ये लाइन पढ़ के आपको नहीं समझ में आ रहा है कि debit balance as per cash book है, है ना? बोला है कि डेबिट बैलेंस, डेबिट मतलब debit balance as per cash book के अनुसार हिमांशु के बैंक बैलेंस में 23,500 रुपीज है। मतलब हमने उसका पासबुक नहीं देखा, हमने उसका कैशबुक देखा, कैशबुक में डेबिट बैलेंस है यानी बैंक में क्रेडिट बैलेंस है। कैशबुक में डेबिट बैलेंस का मतलब पासबुक में क्रेडिट बैलेंस, ठीक है। तो उसके हिसाब से यहां पर 23,500 है। मतलब क्वेश्चन में आपको debit balance as per cash book दिया है, तो फॉर्मेट बना के पहला लाइन लिखते हैं ना, फॉर्मेट बना के फर्स्ट लाइन को लिखते हैं हम लोग। हेडिंग क्या देंगे, पहले पेज नंबर क्वेश्चन नंबर मुझे लिखने दो। Page number question number, page number है आपका फाइव, पेज नंबर है फाइव, क्वेश्चन नंबर है वन। अगर page number five question number one.
अगर मान लीजिए चैप्टर नंबर फाइव होगा तो पेज 5.5, चैप्टर नंबर सिक्स होगा तो 6.5, मतलब छह नंबर चैप्टर का पांच नंबर पेज, 6.5 का मतलब ये होता है, ठीक है। ऐसे पेज नंबर फाइव अभी आपको लिख के दिया गया है। पेज फाइव क्वेश्चन नंबर वन, देखिए page five question number one, page five question number one, ठीक है। Bank Reconciliation Statement, यहां पे सिर्फ शॉर्ट में BRS नहीं लिखना है, यहां पर पूरा लिखा जाता है, है ना। As on thirty first March, thirty first March twenty twenty two, as on thirty first March twenty twenty two, Bank Reconciliation Statement as on thirty first March twenty twenty two. Sir एक बार और समझा दो प्लीज, कौन सा टॉपिक समझाना है भाई, कौन सा टॉपिक समझाना है? पूरा BRS एक बार और समझा दो क्या, क्या समझाना है बोलो। पार्टिकुलर्स यहां पर हमारा आएगा प्लस आइटम रुपीज और यहां पे माइनस आइटम रुपीज। नहीं सर पिछले वहां समझा दो बस, पिछले। हाँ मैं अभी ये सम्स, ये सम्स में समझाना है तो मैं सम्स में समझा रहा हूं ना, जो चीज मैं समझाया हूं वो सारा चीज क्वेश्चन में मैं बोल के समझाऊंगा। अभी ध्यान दो अभी क्वेश्चन पे। हम लोग सबसे पहले क्या लिखेंगे, debit balance as per cash book. हमें ये दिया हुआ है जिसको मैं सर्कल करके क्वेश्चन में दिखाया हूं। देखो debit balance as per cash book twenty three five hundred दिया हुआ है। Debit balance as per cash book मतलब favourable balance as per cash book होता है, positive balance as per cash book होता है। थोड़ा कंसंट्रेट करो आशीष। ये आपको दिया है debit balance as per cash book. Debit balance as per cash book positive balance होता है कि negative balance? Positive balance, favourable balance, तो इसको हम लोग प्लस आइटम कॉलम में लिखेंगे twenty three thousand five hundred. इसके बाद हम लोग पता है क्या करेंगे, इसके बाद लाइन को थोड़ा लंबा कर लेंगे और इसके बाद यहां पे हम लोग एक बार लिखेंगे ऐड, और एक बार लिखेंगे कुछ दूर पे जाके थोड़ा यहां पर गैप रख के माइनस या लेस, मतलब कौन-कौन ऐड आइटम में जाएगा और कौन-कौन सा लेस आइटम में जाएगा। क्लियर है? और अब एक एक ट्रांजैक्शंस को पढ़ना शुरू करेंगे। इसके बाद एक एक ट्रांजैक्शंस को पढ़ना शुरू करेंगे। जो प्लस में जाने वाला होगा उसको प्लस में भेजेंगे, जो माइनस में जाने वाला होगा उसको माइनस में भेजेंगे। Listen to me very carefully मेरे प्यारे प्यारे बच्चों। Cheque for rupees twelve thousand sent for collection have not been cleared by the bank so far. ठीक है ना, हमने बारह हजार रुपए का चेक भेजा था कलेक्शन के लिए। अच्छा, ये जो कलेक्शन के लिए हम चेक जो भेजते हैं वो चेक हम काट के देते हैं कि कस्टमर से हमें मिला रहता है? कस्टमर से मिला रहता है। ये कलेक्शन के लिए किसी कस्टमर से मेरे को बारह हजार रुपए का चेक मिला था, जिसको मैंने बैंक को भेजा था कि उस कलेक्शन कर लो, मतलब उसके अकाउंट से पैसा काट के हमरे अकाउंट में डाल दो, ठीक है ना। लेकिन, लेकिन क्या हुआ, बैंक ने उसको कलेक्शन किया नहीं। अच्छा, जब हम चेक भेज रहे थे ना तो हमने उसको कैश बुक में क्या कर रखा था, प्लस कर रखा था। हम खुश थे, कस्टमर से चेक मिला था, हम बहुत खुश थे। हमने क्या कर दिया था, कैश बुक में हमने डेबिटेड कर दिया था उसको। कैश बुक में क्या कर दिया था, डेबिटेड। चेक बैंक में भेज दिए और बैंक वाला ने हमारे चेक को अभी तक क्लियर ही नहीं किया, मतलब बैंक में हमारा मनी बढ़ा ही नहीं, लेकिन कैश बुक में हम प्लस कर दिए थे। जब हम फिर से पासबुक से कैश बुक को मिलाएंगे और हमारा मनी पासबुक में नहीं बढ़ा रहेगा और कैश बुक में हमारा बढ़ा रहेगा, तो हम कैश बुक में क्या करेंगे, लेस करेंगे। तो ये कहां पर जाएगा, लेस में जाएगा। Cheque sent for collection but not yet cleared, ठीक है ना। इसको लिखेंगे चेक लेस आइटम में वन नंबर जाके लिखेंगे cheque sent for collection, collection but not yet collected, not yet collected. कितने रुपए का है, not yet cleared लिखो, कलेक्टेड नहीं, not yet cleared. वो बैंक में ही भेजते हैं, वहां पान दुकान थोड़े ना क्लियर करेगा। Not yet cleared, चलो तुम्हारा बात सुनते हैं हम। Not cleared by bank, कितना रुपया, बारह हजार। ये इंटेंशनली समझ जाना है, ये सब कॉन्ट्रैक्ट है। Not yet, हाँ ये बात है, not yet cleared by bank, बारह हजार रुपए का, ठीक है। इसके बाद दूसरा ट्रांजैक्शन पढ़ेंगे। ये माइनस में गया, किसी को कोई डाउट है माइनस में भेजने से तो एकदम आप पूछ सकते हो मेरे से। बाद में वीडियो बैकअप में भी अगर कोई बच्चे क्लास करेंगे, कोई भी क्लास करेगा, इसको वीडियो बैकअप में दिक्कत होगा तो हमारा फोन नंबर आपके पास है, ठीक है।
चलो दूसरा number point, the following cheque were issued by the, मतलब नीचे कई सारा चेक है, अनुभा, अंकिता, सोनम, एकदम खुश बच्चा लोग, देखो यहाँ पे कितना सारा है। The following cheque were issued by the firm, ये हमारा फर्म ने चेक माइन इशू किया था, काटा था in March 2022 and were presented in April 2022। Anubha को चेक दिया था 3500 का, अंकिता को दिया था 2200 का, सोनम को दिया था 1700 का। समझ में आ रहा है ना? मतलब ये क्या है, चेक इशू तो किया हमने, चेक काट के दिया किसी को, दुख हुआ, कैश बुक में माइनस किया, लेकिन इन लोगों ने चेक को प्रेजेंट कब किया था? हम BRS बना रहे हैं मार्च मंथ का, इन्होंने कब का बना रहे हैं? थर्टी फर्स्ट मार्च 2022 का बना रहे हैं ना, हेडिंग में लिखा हूं देखो ना, थर्टी फर्स्ट मार्च 2022। लेकिन इन लोगों ने अप्रैल में चेक लेके गया, तीनों की तीनों लड़की अप्रैल में चेक लेके गई। अब क्या हुआ, हमारे अकाउंट से तो पैसा कटा नहीं, तो फिर से हम क्या करेंगे, बढ़ा देंगे, क्योंकि हम कैश बुक में पहले इतना रुपया माइनस कर चुके थे दुखी होकर के, फिर से हम बढ़ा लेंगे। तो आओ बढ़ाते हैं, ऐड करेंगे, मतलब तीनों का तीनों चेक एडेड होगा। क्लियर है ना? चलो भाई यहां पे लिखेंगे चेक इशूड, ऐड में जाएगा ये, cheque issued but not presented for payment, for payment. तीन चेक था, अनुभा का कितने का चेक था, 3500, अंकिता कितने का था रुपीज 2200, और सोनम रुपीज कितना, 1700। चलो भाई तीनों अमाउंट को एक साथ ऐड करके बता दो कितना आएगा, ऐड कॉलम में डाल दें उसको। जो माइनस में जाएगा उसको माइनस आइटम में डालेंगे, मतलब इधर साइड में लिखेंगे, जो प्लस आइटम में होगा उसको प्लस आइटम कॉलम में डालेंगे। 7400। अभी हमने दो ट्रांजेक्शन किया है बस, तीसरे ट्रांजेक्शन में मैं आता हूं। तीसरा ट्रांजेक्शन में देखो भाई, number 3, bank has credited rupees 730 for interest in the passbook but this was not recorded in the cash book. ये मैं ना पूछूंगा, पूछूंगा मैं, ठीक है, मैं पूछूंगा।
बताओ बाबू, ये सेवन थर्टी रुपीज का इंटरेस्ट बैंक ने हमारे पासबुक में डाल दिया था, क्रेडिटेड कर दिया था। ये देखो क्रेडिटेड कैश बुक मतलब पासबुक में मनी बढ़ गया था, तो कैश बुक में क्या करेंगे, ऐड की लेस ऐड करेंगे, कैश बुक में भी बढ़ाएंगे बिकॉज ऑलवेज फॉलो पासबुक, ठीक है। तो अपने इसको भी बढ़ा देते हैं भाई, प्लस सेवन थर्टी कर दो, मेरा क्या प्लस करना है, पैसा मिलेगा प्लस करना है। आगे नंबर टू, मतलब interest credited by, interest credited by bank, interest credited by bank but not recorded in cash book. Cash book में अब रिकॉर्ड करेंगे तो ऐड ही करेंगे, ऐड ही करेंगे, हमारे पास रास्ता ऐड करने का ही है सिर्फ। चलो बच्चा बता चुका है, लाइव में भी बच्चे बहुत तेज है, सब बता देते हैं। चलो भाई आगे बढ़े। अब, अब इसके बाद वाले ट्रांजेक्शन्स पे हम आते हैं। कॉपी कर नहीं होगा तो भी मैं एक बार सामने लास्ट में रख दूंगा, आप लोग कॉपी कर लेना। नेक्स्ट ट्रांजेक्शन्स पे आते हैं। अगला transactions D number, cheque for rupees twelve hundred received from a customer. Cheque मिला बारह सौ रुपए का, हमने कैश बुक में उसको रिकॉर्ड कर लिया। चेक मिला मतलब प्लस कर लिया कैश बुक में, कैश बुक में हमने प्लस कर दिया उसको, है ना। In March 2022, but the same was not deposit, uh, same was deposited into bank in April 2022. वही वाला बात हुआ था, खुशी से चेक को रख लिए थे, जमा करने ही नहीं गए। जब हमारे चेक मिला कैश बुक में हम प्लस कर दिए और बैंक में प्लस हुआ ही नहीं, क्योंकि हम बैंक में चेक लेके जाएंगे तब तो सामने वाला का अकाउंट से पैसा कट के हमारे अकाउंट में आएगा, आया ही नहीं। तो इसको क्या करेंगे, कैश बुक में हमने प्लस कर दिया था बारह सौ, लेकिन बैंक में बारह सौ प्लस हुआ क्या, पासबुक में प्लस हुआ क्या, नहीं, तो हम फिर माइनस कर देंगे इसको, तो इसको निगेटिव में लिखेंगे हम लोग, माइनस में। दूसरा आइटम माइनस का नंबर टू लिख देंगे हम लोग, cheque debited in cash book but not banked. Banked का मतलब डिपॉजिटेड, मतलब उसको हमने बैंक में डिपॉजिट ही नहीं किया। बारह सौ रुपए का, ट्वेल्व हंड्रेड है ना, ओके। उसके बाद नेक्स्ट ट्रांजेक्शन्स पे आते हैं। नेक्स्ट ट्रांजेक्शन्स पे अगला transaction, insurance premium 2500 paid directly by bank under standing instructions. इसको बोलते हैं स्टैंडिंग इंस्ट्रक्शंस, मतलब मेरा इंस्ट्रक्शंस बैंक को दिया हुआ था कि प्रीमियम वाला हमको फोन नहीं करना चाहिए, नहीं तो अकाउंट हटा लेंगे तुम्हारे बैंक से, धमकी दिया हुआ था बैंक को। बैंक ने स्टैंडिंग इंस्ट्रक्शंस पे, मतलब हमारे बोलने पे हमारा एलआईसी का प्रीमियम 2500 रुपया दे दिया, तो हमारे पासबुक से मनी कट गया, हम कैश बुक में भी क्या करेंगे, माइनस कर देंगे। तो लिखेंगे insurance premium number 3, insurance premium paid by bank on standing order. Standing order या इंस्ट्रक्शंस दोनों का मतलब एक ही है यहां पर, ठीक है ना। तो क्या हो जाएगा भाई, कितने रुपए का था ये, 2500 रुपए का। कोई दिक्कत बच्चों मेरे? नहीं। अगले ट्रांजैक्शन पे बढ़ जाओ। अगला ट्रांजैक्शन है passbook show debit of 125 for bank charges. Passbook में 125 रुपया डेबिट हो गया। पासबुक में डेबिट होने का मतलब पैसा कटना, पासबुक में क्रेडिट होना मतलब पैसा बढ़ना होता है। पासबुक में डेबिट हुआ है, बैंक चार्ज का पैसा कटा है। अगर डेबिट किसी बच्चा को नहीं समझ में आया तो बैंक चार्ज से तो समझ में आ जाएगा कि पैसा कटा होगा। तो पैसा कटा तो हम भी कैश बुक में क्या करेंगे, minus bank charges debited. Number 4 में लिख देंगे bank charges debited, bank charges debited in passbook, passbook not entered in cash book, not entered in cash book. Cash book में इंटर नहीं है तो कैश बुक में अब इंटर करेंगे। कितना रुपया, 120, कितना, 125 रुपया है ना। आप देखो भाई, आप देखो, इसके बाद खत्म है और कोई ट्रांजैक्शन नहीं था, देखो खत्म था पूरा, लास्ट ट्रांजैक्शन था। हम्म, अब क्या करेंगे, ध्यान दीजिएगा, अब सब कुछ आपके सामने है बच्चों। हम लोग ना प्लस कॉलम का तीनों अमाउंट को ऐड कर लो। प्लस कॉलम में सिर्फ तीन अमाउंट है, 23,500 प्लस 7,400 प्लस 730, ये हो जाएगा 31,630, 31,630। और माइनस आइटम में भी हमारा चार अमाउंट है, चारों को ऐड कर दो, 12,000 प्लस 1,200 प्लस 2,500 प्लस 125, ये आ जाएगा 15,825, 825। क्लियर है? अब भाई देखो बड़ा अमाउंट कौन सा है, प्लस वाला। तो हम लोग क्या करेंगे, यहां पर हमने क्या शुरू किया था, यहां पर जब हमने शुरू किया था तो क्या लिखा था, debit balance as per cash book. क्या लिखेंगे, debit balance as per cash book. Answer में लिखेंगे, यहां डेबिट है, यहां डेबिट है, तो आंसर में हम लोग लिखेंगे क्रेडिट। आंसर में क्या लिखेंगे, क्रेडिट, है ना, क्या लिखेंगे, क्रेडिट। फिर यहां पर बैलेंस एज पर हम लोग भी लिखेंगे बैलेंस एज पर, जो वहां लिखा है वहीं लिखेंगे, खाली उल्टा कर देंगे। डेबिट रहेगा तो उल्टा लिखेंगे क्या, credit. Credit balance as per, वहां पर क्या लिखा है, एज पर क्या है, एज पर क्या है, वहां पर कैश बुक है, तो यहां पर हम लिखेंगे पासबुक। पासबुक। बड़े अमाउंट में से छोटे अमाउंट को माइनस कर दो, यानी 31,630 में से माइनस कर दो 15,825 रुपए, यह आ जाएगा 15,805। और इसको लिखोगे कहां पर, बड़े वाले अमाउंट के नीचे ही लिखा जाएगा। किसके नीचे लिखोगे, बड़े अमाउंट के नीचे, 15,805। समझ में आ रहा है? यहां पर क्या करोगे, यहां पर अगर डेबिट बैलेंस से चालू हुआ है तो यहां लिखोगे क्रेडिट बैलेंस। यहां पर आपका शुरू हुआ है कैश बुक, तो यहां पे लिखोगे आप पासबुक। बड़े वाले में से छोटे वाले को माइनस करना, मतलब इसमें से ये माइनस होगा। माइनस करने के बाद अमाउंट का आंसर कहां पे लिखोगे, कंफ्यूजन कभी भी नहीं होना चाहिए, बड़े वाले के नीचे लिखेंगे, ठीक है, बड़े वाले अमाउंट के नीचे। देखो ना, credit balance as per passbook भी क्या होता है, credit balance as per passbook क्या होता है, पॉजिटिव बैलेंस होता है। समझ में आ रहा है ना? तो पॉजिटिव बैलेंस हमारा credit balance as per passbook आ गया 15,805 रुपए का। ये हमारा क्वेश्चन था आज का। समझ में आ रहा है मेरी बात? अगर आप लोगों को कुछ भी नहीं करना है, ये जो स्टडी मटेरियल जिससे मैंने पढ़ाया, एक बार मैं आपके आंखों के सामने, अच्छा सभी लोग कॉपी कर चुका है क्या? मैं एक बार इसको पूरे सम को सामने रख देता हूं, किसी बच्चे को दिक्कत है तो कॉपी कर लेना भाई। मैं कुछ सेकंड के लिए रख देता हूं, बस 5-10 सेकंड, ताकि पॉज कर सकेगा बच्चा लोग। डन। अब हम आप लोगों को बता रहे हैं कि यहां पर जो हमने रूल्स आपके सामने पेश किया था, आपसे गुजारिश है कि आप सम्स करो या नहीं करो, अगले क्लास में ये फॉर्मेट आप, मतलब ये पीडीएफ आपको शेयर किया जाएगा सभी लोगों को। अब क्या करेंगे, BRS का मतलब, कॉजेज ऑफ डिफरेंस, बस रीड करके आना है, याद भी नहीं करना है, रीड करके। फिर इसके बाद से ये सब डिफरेंस वगैरह आपको पढ़ने का इच्छा होगा तो पढ़ लेना, नहीं होगा तो आप छोड़ देना, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। फिर ये नीड फॉर the BRS, ये ब्लू बॉक्स नहीं पढ़ना है, लेकिन ये फॉर्मेट आपको जरूर पढ़ना है, ये वाला, ये फॉर्मेट ये जरूर रीड कर लेना। इतना करके ही ना अगले क्लास आप अटेंड करोगे। अगले क्लास में हम लोग debit balance as per cash book का और एक सम करेंगे, as well as credit balance as per cash book का भी सम करेंगे, फिर पासबुक में भी हम लोग एंट्री कर जाएंगे, ठीक है। लेकिन आप ये फॉर्मेट जरूर रीड करके आना ताकि हम लोग आए ना तो सम्स हम लोग बेहतर तरीके से एकदम करना स्टार्ट कर दें। क्लियर है? चलिए बच्चों, आज का आपका जो सेशन है यहीं पे स्टॉप करते हैं। आई होप सो आप सबको समझ में आया होगा। किसी बच्चे को, आशीष आप तो काफी दूर से क्लासेस कर रहे हो, दिल्ली में हो, मैं आपके पास आ भी नहीं सकता, तो आप मेरे को बताओ आप समझ गए हो ना पूरा अच्छे तरीके से? बाकी लोगों को भी क्लियर है ना? सभी लोगों को समझ में आ गया है? Okay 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 my dear students, thank you so much, bye bye, take care all of you. Okay okay.